नमस्ते जी, नमस्ते, क्या हाल चाल है आपके? सर जी हम तो बहुत अच्छे हैं, आप बताइएगा। हम भी बहुत बहुत अच्छे हैं, प्रेम से बोलेंगे राधे राधे। और सुनाओ क्या हाल चाल आपके? सर जी हम तो बहुत अच्छे हैं, आप बताइएगा। हम भी बहुत ही बहुत बढ़िया हैं। मैं CA Rajkumar आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने इस Exam Oriented Batch के अंदर, जो कि एकदम नए सिरे से मैं रिकॉर्ड कर रहा हूं। और ये बैच एप्लीकेबल है आपके नवंबर 2024 एंड मई 2025 एग्जाम्स के लिए। मैं पूरी शिद्दत और ईमानदारी के साथ ये बैच आपका रिकॉर्ड करूंगा, उतनी ही शिद्दत और ईमानदारी के साथ आप इन क्लासेस को करिएगा। इन क्लासेस के दौरान जो भी इंस्ट्रक्शंस मैं आपको दूं तो उसे ब्लाइंडली आपको फॉलो करना है। कहते हैं कि गुरु सोच समझकर चुनना चाहिए और एक बार जब चुनाव हो जाए तो फिर डाउट नहीं करना चाहिए। राधे राधे। तो <clears throat> चूंकि हमारे पास यहां टाइम कॉन्स्ट्रेंट होता है, समय सीमित होता है, इसलिए हमें अपने एक एक मिनट, एक एक सेकंड को ठीक से संजो के रखना है। और हालचाल और एक दूसरे से पहचान, जान पहचान तो कुछ क्लासेस में अपने आप हो ही जाएगी, लेकिन मुझे ऐसा बिल्कुल भी नहीं लग रहा है कि आप एक नए स्टूडेंट हैं। ऐसा लगता है कि मैंने ही तो पढ़ाया था आपको इंटरमीडिएट में। राधे राधे। ठीक है, <clears throat> तो आइए जरा यहां पर बात करते हैं। और जीएसटी से आपकी शुरुआत है, तो पहले मैं छोटी मोटी आपको बातें बता दूं, आप उनको कहां पर नोट करेंगे। हम्म, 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 यहां नोट कर लीजिए, यहां पर आइए। श्री गणेशाय नमः, जय जय श्री राधे। ठीक है, तो सबसे पहले बात करते हैं आपके सिलेबस को लेकर। जो आपका सिलेबस है इसमें जीएसटी आता है भाई मेरे 80 मार्क्स का, और कस्टम आता है आपका 20 मार्क्स का। यहां पर हम इधर उधर की बातें बिल्कुल नहीं करेंगे, सिर्फ और सिर्फ प्योर नीट पढ़ाई होगी। और ये इतने का हो गया, ठीक है जी। सर लगभग कितने इसमें आवर्स लग जाएंगे इस पूरे को कवर करने में? मुझे बोलता तो मैं 100 आवर हूं, लेकिन फिर भी ऐसे मान के चलो 115 आवर्स के आसपास इसमें लग जाते हैं। ठीक, यस सर। नंबर दो पर बात करते हैं। <clears throat> किताबें जो मिलेंगी आपको वो कौन-कौन सी मिलेंगी? किताबें जो मेरी रेगुलर किट आती है, नोट कर रहे हैं ना आप लोग? हाँ, करते रहिएगा। जो रेगुलर किट आती है वही मिलेगी, जिसमें हमारे जीएसटी के वॉल्यूम नंबर वन आता है, वॉल्यूम नंबर टू आता है और वॉल्यूम नंबर थ्री आता है। ठीक, और इसकी प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चन एंड आंसर की बुक यानी कंपाइलर आपको मिलेगा। एक बुक इसकी अलग से होगी। जो कस्टम्स है अपना, तो कस्टम्स के लिए आपका एक ही वॉल्यूम है, सिंगल वॉल्यूम है, ठीक है। एंड इसके लिए जो क्वेश्चन एंड आंसर है यानी कि कंपाइलर, उसकी पतली सी बुक मैंने अलग से बनाकर दी है, ठीक है। इसमें आपके डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन आंसर भी हैं, एमसीक्यूज भी हैं और केस सिनेरियोज भी आपके दिए हुए हैं। आपको साथ में <clears throat> सपोर्ट के लिए वॉल चार्ट्स भी मिलेंगे। यानी कहने का तात्पर्य है इन शॉर्ट कि जो मेरे रेगुलर बैच के अंदर बुक्स इस्तेमाल होती हैं, same book as it is आपकी यहाँ पर यूज होने वाली हैं। नंबर तीन पर बात करते हैं <clears throat> अपडेशंस की। तो जैसे कि आपका एग्जाम है नवंबर 2024, सी इंस्टीट्यूट कहता है कि बच्चों को बताना कि उन्हें छः महीने पहले तक अपडेट होना है। छः महीने पहले की डेट पड़ेगी थर्टीएथ अप्रैल 2024, ठीक है। एंड uh, <clears throat> uh, इसमें uh, आपके लिए uh, मैंने मेरी जो किताबें हैं by this date fully update कर रखी हैं और सारी किताबें रेडी हैं और एक ही सिंगल लॉट में ही आपको किताबें भेजी जाएंगी। सर ये वाला बैच लाइव क्यों नहीं लिया? लाइव ले सकता था लेकिन टाइम सूट नहीं कर रहा था। मेरा मॉर्निंग में जो बैच होता है वो रेगुलर होता है और रेगुलर बैच के बाद आधा घंटे का ब्रेक लेकर मैं ये रिकॉर्डिंग कर देता हूँ, तो सारी चीज़ें ताज़ा ताज़ा होती हैं और बहुत ही शानदार तरीके से ये हमारी बात यहाँ पर हो जाती है, ठीक है। <clears throat> अब जिस बच्चे का एग्ज़ाम मई 2025 में है तो उसके लिए छः महीने पहले की डेट पड़ेगी इकतीस दस दो हज़ार चौबीस करके। तो यहाँ से यहाँ तक के जो गैप ये अपना आया छः महीने का, इस गैप के लिए आपकी जहाँ तक मेरा मानना है एक अमेंडमेंट क्लास आपको लगानी पड़ सकती है।
इलेक्शन से पहले ढेरों चेंजेस आते हैं, इलेक्शन के जस्ट बाद बहुत सारे चेंजेस नहीं आते हैं। ठीक, यस सर। तो ऑल बुक्स मेरी बाय दिस डेट अपडेट है, यानी कि जिनका नवंबर 2024 एग्जाम है उनके लिए fully update, not even a single amendment अलग से नहीं करनी है। May 25 वालों के लिए मेरी मजबूरी है कि मैं 31 अक्टूबर में अभी झाकर नहीं देख सकता हूं, 30 अप्रैल तक वो अमेंडेड है और ये एक क्लास उनको यहां पर ये लगानी पड़ेगी। उसके बाद ये आइए, ये मेरा नंबर है nine eight one double zero one two one six one. WhatsApp अगर बाय द वे ना दिख पाए, वो कभी कभी चूक जाता है, तो आप डायरेक्ट कॉल कर लीजिएगा इसके ऊपर, ठीक है। या तो कॉल बैक, मतलब मैं कॉल पिक कर लूँगा, या क्लास वगैरह में हुआ तो मैं आपको कॉल बैक कर लूँगा। यूट्यूब चैनल, Instagram एटसेट्रा, तो यहाँ आप मेरे नाम से सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा। ठीक सर जी। एंड uh, पांचवें पॉइंट के अंदर मैं आपको बताऊं कि हमारे बैचेस के अंदर हम क्या-क्या और किस तरह से इस्तेमाल करने वाले हैं। यूएसपी के तहत आपको 5 फीचर्स मैं आपको यहाँ देने वाला हूँ जो आपको कहीं और नहीं मिलने वाले हैं। तो <clears throat> यहाँ यूएसपीस के अंदर हम बात करें तो हम किन-किन चीज़ों को शामिल करने वाले हैं। हमारा यहाँ पर सबसे पहले यूज ऑफ जीएसटी पोर्टल, इधर यूज ऑफ जीएसटी पोर्टल हम अपना करके चलते हैं, क्योंकि थ्योरी के साथ अगर प्रैक्टिकल टच मिलता है तो वो चीज़ हमारे लिए बहुत लंबे समय तक दिमाग में बैठ जाती है, अच्छे से सेट होती है। और मैं हमेशा इस बात को दिमाग में रखते हुए पढ़ाता हूं कि आपका पेपर होने से पहले जो एक दिन की छुट्टी आपकी होगी उसमें क्या आप इतना सारा कंटेंट, इतना सारे कॉन्सेप्ट्स को प्रॉपरली रिवाइज कर पाओगे या नहीं कर पाओगे। तो जब कंसेप्ट पे पकड़ अच्छी होती है तो चीज़ें या रिकॉल अच्छे से हो पाती हैं। तो एक तो सी इंस्टीट्यूट ने जीएसटी पोर्टल का यूज मैंडेटरी कर दिया है न्यू स्कीम में, लेकिन मैं तो इसे 2020 से ही अपने बैच में शामिल कर रखा है। इससे चीजें मजबूत होती हैं और हमें प्रैक्टिकल ज्ञान भी प्राप्त होता है। लाइव डेमोन्स्ट्रेशंस, मैं आपको लाइव डेमोज दूंगा, जैसे कि ये हमने किया है। इस समय मैं मेरे नए स्टूडियो के अंदर मौजूद हूं साहिब, और नया स्टूडियो हमारा बहुत ही बहुत ही बहुत ही बड़ा है और यहां पर आकर हम इस प्रकार से अपना एक लाइव एनवायरनमेंट क्रिएट कर पाएंगे। ये बहुत ही बड़ा स्टूडियो, बहुत बड़ा हॉल टाइप स्टूडियो है मेरा इस बार, ठीक है, है ना, और वैसे करके है जी। तो हमें पता है कि जो कठिन कॉन्सेप्ट्स होते हैं ना, <clears throat> उनमें क्या होता है कि कितना ही समझा लो थ्योरेटिकली, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं कसर सी रह जाती है। तो मैं क्या करता हूं, ऐसे कंसेप्ट्स के लिए मैं डेमोन्स्ट्रेशंस देता हूं, एक प्ले के रूप में, खेल खेल में ही कंसेप्ट दिमाग में सेट हो जाता है, हंसते खेलते कूदते, और लंबे समय तक याद रहता है। ठीक है जी, तो ये हो गया अपना पॉइंट। उसके बाद सीए स्टूडेंट की सबसे बड़ी समस्या ये होती है कि उसे लिखना नहीं आता, नंबर एक, और नंबर दो, टाइम बाउंड फ्रेम में नहीं लिखना आता है, कम समय में ज्यादा कंटेंट लिखना नहीं आता है। तो इसके लिए मैं क्लास में राइटिंग प्रैक्टिस कराऊंगा। चैप्टर खत्म होने के बाद में अगला चैप्टर तब शुरू करेंगे आप जब पहले वाले के क्वेश्चन आंसर हो जाएंगे, क्योंकि अगर आपने क्वेश्चन आंसर नहीं किए हैं तो अपनी तैयारी को आप पूरी मत समझ लेना गलती से भी। आपकी तैयारी सिर्फ 50% है जब तक कि आप उसके क्वेश्चन आंसर्स नहीं कर लेते हैं, राइट। तो हम जितने भी टॉप नॉच क्वेश्चंस हैं मैं आपको करा के चलूंगा, और हर चैप्टर में से एक या दो क्वेश्चन मैं खुद लिख कर दिखाऊंगा, और एक दो क्वेश्चंस हर चैप्टर से आपको लिखने के लिए दूंगा। आपको अलग से एक रजिस्टर <clears throat> रजिस्टर मेंटेन करना है, और रजिस्टर्ड का पर्पस सिर्फ राइटिंग प्रैक्टिस ही होगा। शुरू में आप बड़े आराम से लिखिएगा, धीरे धीरे लिखिएगा, पहले लिखना आ जाए, और जब लिखना आ जाएगा तो फिर आप स्पीड पर काम करेंगे कि मैं एक नए क्वेश्चन को with in the time frame कैसे कर सकता हूं। क्योंकि जब गाड़ी सीखते हैं तो ये नहीं कि डे वन पे ही भगा दी अस्सी की स्पीड पे, नहीं, पहले दस बीस की स्पीड पे धीरे धीरे सीखते हैं और ग्रेजुअली हम स्पीड बढ़ाते चले जाते हैं, और कब हम सौ की स्पीड पर पहुंच जाते हैं हमें पता ही नहीं चलता। उसी पैटर्न पर हम इस डिस्कशन को अपना करके चलेंगे। जब आपको लिखना आ जाएगा तो मैं आपके टेस्ट देना शुरू कर दूंगा। टेस्ट आप देते नहीं हो, इंटर वाले बच्चे खूब टेस्ट देते हैं, लेकिन आप टेस्ट देते नहीं हो। मैं तो चैप्टर वाइज टेस्ट देता हूं, लेकिन आप चूंकि कम देते हो तो मैं तीन से चार चैप्टर्स को इकट्ठा करके एक टेस्ट बनाऊंगा और वो टेस्ट आपको देना होगा। मजे की बात यह है कि वो कॉपी भी, आंसर शीट आपको चेक होकर ऑनलाइन अवेलेबल होगी, ताकि आप देखें कि आप कहां लैक कर रहे हैं। ये रिहर्सल करना बहुत जरूरी है। जो बच्चा बिना रिहर्सल के चला जाता है ना एग्जाम में, यार बड़ी समस्याएं उसको हो जाती हैं। से इंस्टीट्यूट कहता है कि बच्चे से तीन बार लिखवाना है, बता देना बच्चे को, चाहे तो दो बार घर पे लिख के आए और फाइनली एक बार एग्जाम हॉर्नेशन हॉल में आके लिख दे, या तीनों बार यहीं पर आके लिखे, चॉइस बच्चे की है, बता देना। मैंने आपको बता दिया है।
मैं आईआरएस ऑफिसर्स को भी ट्रेन करता हूं यूपीएससी क्वालिफाई करने के बाद, जिनका सिलेक्शन एज आईआरएस ऑफिसर्स होता है तो उनकी ट्रेनिंग होती है। एक 20 दिनों का ये प्रोग्राम होता है, फुल डे ट्रेनिंग होती है, सुबह 10 बजे से लेकर शाम के 5 बजे तक। तो मैं 20 दिन वहां ऑक्यूपाई रहता हूं। ये मेरा पहला बैच था फरवरी 2020 में, ये अगला बैच था, तो दो बैच की मैंने यहां पे लगा रखी है। इससे मैं क्यों दिखा रहा हूं कि सैकड़ों आईआरएस ऑफिसर्स टच में हैं। तो जब आपके चैप्टर्स आते हैं, रजिस्ट्रेशन, सर्च, सीजर, ये वो रिफंड, तो हम ऑफिसर्स को क्लास में बुला लेते हैं और फिर टेबल के उस पार झांकने की कोशिश करते हैं कि वो काम कैसे करते हैं, उनका वर्किंग स्टाइल क्या होता है, कौन सा सॉफ्टवेयर यूज करते हैं, जिससे कि हमें एक बहुत एक गहरी समझ हमें सब्जेक्ट के बारे में पैदा होती है। लिखना कोई बहुत बड़ा काम नहीं है, बशर्ते कि उस टॉपिक पर, उस सब्जेक्ट पर हमारी पकड़ मजबूत होनी चाहिए। ठीक, ये पुणे भी जाता हूं मैं फेस टू फेस पढ़ाने के लिए, तो वहां पुणे का बैच चल रहा था, तो वहां पर मैंने वहीं के एक मेरे स्टूडेंट हैं कुमार अम्बरीश, असिस्टेंट कमिश्नर है वहां पे, क्योंकि पहली पोस्टिंग असिस्टेंट कमिश्नर की होती है, उनको मैंने क्लास में बुला लिया कि बच्चे कुछ मिलना चाह रहे हैं, आइए कुछ बातें करना चाह रहे हैं, बच्चे लंबे चौड़े हो रहे हैं कि भाई हम ऐसे टैक्स एविजन कर देंगे, वैसे टैक्स एविजन करेंगे, आप आके जवाब दो, आप कैसे रोकोगे टैक्स एविजन को। तो इससे क्या होता है कि जीएसटी में टेबल के उस पार भी हमें अच्छे से झांकने को मौका मिल जाता है। अभी तक तो मैं लाइक वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू ये काम किया करता था, लेकिन अब मेरा स्टूडियो बहुत शानदार बन गया है, मैं इसमें कमिश्नर रैंक के व्यक्ति को भी बुला सकता हूं, मैंने पूरी व्यवस्था अकॉर्डिंगली कर रखी है। ठीक, अच्छा जी, कोविड के टाइम पर मैंने अपना स्टूडियो घर में शिफ्ट किया था, तो वो उस लेवल का नहीं था, मतलब इतना सुंदर नहीं था अंदर से दिखने में कि मैं एक बड़े अधिकारी को वहां पर बुलाऊं, लेकिन मैंने अब वो काम कर दिया है। एक बहुत ही वायरलेस स्टूडियो है मेरा, वायर नहीं दिखते इसके अंदर। ठीक है जी। उसके बाद ये हमारा रिजल्ट है, इन सारे एफर्ट्स के बाद में अल्टीमेट रिजल्ट मिलना चाहिए। तो 10 बार ऑल इंडिया रैंक 1 आपकी क्लासेस में से बच्चे आ चुके हैं और 11 टाइम्स ऑल इंडिया हाईएस्ट मार्क्स बच्चा ला चुका है इन्हीं क्लासेस के बीच में से, इस तरह से एफर्ट डालने से। ठीक, एक बात मैं आपको अच्छे से बता दूं बाबू, जो जो हार्ड रियलिटी है, हमारा बच्चा ऑल इंडिया हाईएस्ट भी लाता है और हमारे बच्चे फेल भी होते हैं, बिल्कुल होते हैं। टीचर अपना प्रयास करेगा, मैं पूरा प्रयास करूंगा आपका ऑल इंडिया हाईएस्ट मार्क्स दिलाने का, और एग्जाम्पशन से कम से कम तो मुझे कुछ भी नहीं चाहिए, लेकिन मुझे आपके एफर्ट्स दिखने चाहिए। नंबर आए कम आए ज्यादा आए, एफर्ट्स जरूर दिखने चाहिए लाइफ में। मेरी इस बात को गांठ मार कर रख लेना, आपकी सच्ची मेहनत, आपको तो पता है ना आप कैसी मेहनत कर रहे हो। रात को सोने से पहले अपने आप से पूछना कि वाकई में क्या आज तुमने सच्चे मन से एफर्ट्स डाले? अगर हाँ तो तुम्हें शानदार नींद आएगी, नहीं तो बेचैनी रहेगी। अपने आप से और मुझसे गद्दारी मत करना, जैसे कह रहा हूं करते चले जाना, आपके सब्जेक्ट की टेंशन मेरी टेंशन हो जाएगी। ठीक है जी, ये मैंने कुछ पिक्चर्स बच्चों की डाल रखी हैं यहां पर आकर, जो ये ऑल इंडिया रैंक 1 या फिर या, या, या ऑल इंडिया हाईएस्ट मार्क्स लेकर आए हैं। आइए वापस घूम कर आते हैं। मैंने अपने बारे में बता दिया कि हम क्या-क्या फीचर्स को यहां पर इनबिल्ट करने वाले हैं। और <clears throat> अब हम सीधी मुद्दे की बात पर चलते हैं, यहां पर आ जाते हैं। और यह है आपका, अ, इनडायरेक्ट टैक्सेशन। पेपर नंबर कौन सा है नहीं बताओगे? चलो मैं बता देता हूं। पेपर नंबर आपका 5 है। ये पहले कभी पेपर नंबर 8 हुआ करता था, अभी पेपर नंबर 5 है ये, ठीक। और चलो साहिब, और आगे बात को बढ़ा देते हैं। और चलते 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 ये आपके यहाँ पर आ, आ, कुछ शुरुआती चैप्टर्स हैं, 1 2 3 4 5, और यहाँ के बाद से फिर एक अलग सीन क्रिएट होता है, इसलिए मैंने इसको दो भागों में बांटा है पहले मॉड्यूल को। <clears throat> Chapter 1 2 3 good service supply, place of supply, taxable person exemption. एक बाबा की बूटी नाम का चार्ट आता है, जो बच्चे ऑलरेडी इंटर में पढ़ चुके हैं वो जानते होंगे। ये मेरे बारे में कुछ लिखा हुआ है यहां पर, आपका कभी समय लगे तो पढ़ लीजिएगा। और पहला चैप्टर आता है आपका यहां इंट्रोडक्शन का। राधे राधे। <clears throat> देखिए शुरुआत कहां से होती है। आपके घर में वही 5-7 लोग होंगे फैमिली में, मेरे घर में भी 8 मेंबर हैं, ज्वाइंट फैमिली है। तो परिवार में एक हेड पर्सन होता है, मुखिया होता है, जो परिवार को चलाता है, कमा के लाता है। नॉर्मली पिताजी होते हैं और माताजी मे और मे not be, और परिवार की जरूरतों को पूरा करते हैं, रोटी कपड़ा और मकान, शिक्षा स्वास्थ्य सैर सपाटा, टूर ट्रेवल एंड ऑल मस्त। हर परिवार की दो तरह की नीड्स होती हैं, एक इंटरनल और एक होती है एक्सटर्नल। तो जो इंटरनल नीड्स हैं वो फैमिली का हेड पूरा करता है, और जो एक्सटर्नल नीड्स हैं, सड़कें बनवाना, पुल बनवाना, स्कूल, अस्पताल एंड ऑल, इन एक्सटर्नल नीड के लिए पैसा कौन देगा? मैं बनवाऊंगा या आपके घर वाले बनवाएंगे? नहीं, ये सभी के लिए है, ये सार्वजनिक होंगे। तो सार्वजनिक होंगे तो एक बड़ी फैमिली के रूप में सारी फैमिलीज को देखिए, 7-8 लोगों की बजाय 140 करोड़ लोगों की भी एक परिवार है, उस परिवार का नाम है भारत।
इसके मुखिया कौन है? मुखिया सरकार है। सरकार तीन लेवल पे बटी हुई है, सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट और लोकल अथॉरिटी। हर चीज देखा जाए तो कायनात में तीन हिस्सों में बटी हुई है, Brahma, Vishnu, Mahesh, electron, proton, neutron. Characteristic वही है सबके, electron, proton, neutron, positive, negative और न्यूट्रल। ऐसे ही ब्रह्मा, विष्णु, महेश एक सृजन करता है, एक डिस्ट्रॉय करते हैं और एक पालन करते हैं। कहीं भी जाइए त्रिगुण, त्रिगुण है इस प्रकृति के अंदर। ठीक, तो इंटरनल नीड्स को तो पूरा कर लिया, एक्सटर्नल नीड को सरकार पूरा करेगी। लेकिन सरकार कौन सी सैलरी आ रही है उसकी, कौन सा बिजनेस कर रही है भाई, पैसा कहां से आएगा? तो बोलते हैं कि भाई तेल तो तिलों में से ही निकलता है। इनके लिए जो पैसा आएगा वो हमारे आपके जेब से ही जाएगा। सरकार कहती कि आप जो भी कमा के ला रहे हो उसमें से एक बाइट हमें भी दे दो, और ये सभी से बाइट ले लेकर एक बहुत बड़ा बाइटा बन जाता है और उसको सरकार खर्च करती है हमारे ही डेवलपमेंट के लिए। हमारे लिए अच्छे अच्छे हाईवेज बनते हैं एंड ऑल, सारा इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार किया जाता है, सारी सुविधाएं हमें दी जाती हैं। तो जब टैक्स का पैसा हम दे रहे होते हैं तो हमें कभी ये नहीं सोचना चाहिए कि पैसा व्यर्थ में जा रहा है। वो पैसा अल्टीमेटली घूम फिरकर हमारे पास में ही आएगा। धरती गोल है, ध्यान रखना। ऐसे ही कोई भी कर्म करें हम, घूम फिर के सामने पक्का आएगा। तो टैक्स का पैसा भी जाएगा कहाँ, घूम फिर के यहीं आएगा। हाँ, वो अलग बात है कि कभी-कभी लीकेज हो जाती है भ्रष्टाचार के चलते हुए, तो दिल दुखता है कि यार हमारी गाड़ी कमाई का पैसा है और वो भ्रष्टाचार में गायब हो रहा है। इसलिए लोग मतलब वो करते कि नहीं यार मैं नहीं दूंगा, मैं नहीं दूंगा। दूसरा, टैक्स रेट इतने हाई कर रखे हैं कि भाई लगता है कि एक काम करो, जो टैक्स बनता है वो मेरे पास रहने दो और जो मेरी कमाई है वो तुम ले जाओ बाकी। कभी-कभी ऐसा भी फील में आती है ऐसे निकल के। ठीक, तो यहां से सरकारी टैक्स मांगना शुरू करती है। <clears throat> इसी बाइट को टैक्स का नाम दिया जाता है और ये एक कंपलसरी नेचर का होता है। ऐसा नहीं होता कि जो दे उसका भी भला, जो ना दे उसका भी भला। सरकार तो लट लेके घूमती रहती है कि ओए, ओए देना ही पड़ेगा। It is compulsory extortion. लेकिन ये कंपलसरी एक्सटॉर्शन से तो हफ्ता वसूली की बू आ रही है। कोई बात नहीं, सरकार कहती है काम तो वही करेंगे लेकिन लीगलाइज तरीके से करके चलेंगे, तो ये आपका टैक्स यहां पर बन जाता है। वही है कि एक व्यक्ति दूसरे में गोली मार दे तो वहां पे तो फिर जेल हो जाएगी उसको, उम्र कैद हो जाएगी, और अगर बॉर्डर पे दुश्मन को गोली मार दे तो मेडल मिलेगा। तो डिपेंड करता है कि किन परिस्थितियों में कौन सा काम किया गया है। कोई भी काम अच्छा या बुरा नहीं होता, परिस्थितियां उसे अच्छा या बुरा बना देती हैं। To support the nation, external need को पूरा करने के लिए ये यहां पे काम किया जाता है।
टैक्स दो तरह का होता है। अच्छा, पहले चैप्टर के अंदर हम सारी जो सामग्री है, जो मटेरियल है, उसे इकट्ठा कर रहे हैं। किचन में खाना बनाने से पहले <clears throat> बहुत सारे सामान इकट्ठे करने पड़ते हैं ना, सब्जी काटनी, ये मिर्च मसाले, हल्दी वल्दी, वही हल्दी वल्दी सब मैं इकट्ठी कर रहा हूं, फिर खाना बनाएंगे। फाउंडेशन चल रही है आपकी। हम कुछ ऐसे पढ़ेंगे कि मैं ऐसे नहीं कि यहां से रीड करा दिया फिर समझा दिया, नहीं, ऐसे नहीं होगा। मैं आपको सिचुएशंस दूंगा कि बताइए इस टारगेट को अचीव करने के लिए हमारा लॉ कैसा होना चाहिए। और आप बिल्कुल मत डरना, ना मुझसे ना लॉ मेकर से। इतिहास वही रचते हैं जो कुछ अलग करने की मंशा रखते हैं, जो लीक से हटके चलना जानते हैं। ठीक, तो जब भी मैं आपको बोलूं बताओ क्या होगा, तो do not try कि किताब में क्या लिखा है आप वो बोलो। आप ऑलवेज वो बोलेंगे जो आपको ठीक लगता है, चाहे वो गलत हो या सही हो। आपका हर गलत जवाब सर माथे। ठीक, अच्छा जी, क्योंकि गलती करोगे तो ही तो मैं आपको करेक्ट करके उसको ठीक कर पाऊंगा, फिल कर पाऊंगा। अगर आपने किताब की टोन में चले गए तो इसका कोई फायदा नहीं होगा। इसलिए अपने नेचुरल आप क्वेश्चन के आंसर देकर चलेंगे। ठीक सर, आप सुनोगे कैसे? मुझे सब पता, तुम क्या क्वेश्चन पूछोगे और क्या आंसर होंगे, don't worry. Type of taxes की बात करते हैं, दो प्रकार के होते हैं, एक डायरेक्ट टैक्स हो गया और एक अपना इनडायरेक्ट टैक्स हो गया। पहचान के लिए दो जादुई शब्द हमारे पास में होते हैं, टैक्स किस पर लगाया गया और टैक्स किसने सहा, उसका लोड किस पर आया, इंपोज्ड ऑन हुम और बॉर्न बाय हुम। अगर ये दोनों व्यक्ति एक ही हैं, जैसे इनकम टैक्स है, लगता भी मेरे ऊपर है और सहता भी उसे मैं ही हूं, लगा भी मेरे ऊपर और सहा भी मैंने, तो डायरेक्ट टैक्स है। लेकिन जब इन दो शब्दों के बीच में दो अलग-अलग व्यक्ति आ जाते हैं कि जीएसटी लगा मेरे ऊपर लेकिन मैंने आपसे पैसे ले लिए जीएसटी के, तो ये अपना इनडायरेक्ट टैक्स यहां पर आकर बन जाता है। जैसे कि वैक्सीनेशन तो कराया होगा कोविड में, वैक्सीन जब लगी थी, लगी आपको थी, दर्द किसको हुआ था? पड़ोसी को नहीं, आप ही को हुआ था, डायरेक्ट टैक्स। और दूसरा, दूसरा ये कि यहां पर आकर अगर छोटे बच्चे को जब वैक्सीनेशन किया जाता है तो बच्चे को तो बहुत बाद में पेन होता है जब वैक्सीन लग भी चुकी होती है। डॉक्टर सिरिंज भरता है, चुभाता है शरीर में, लगाता है इंजेक्शन, मतलब बच्चे को पता नहीं चलता, बाद में पता लगता है, बाद में रोता है वो। लेकिन मां को दर्द तभी हो जाता है जब डॉक्टर ऐसे ऐसे कर रहा होता है। ठीक, हाँ सर जी ठीक है। तो ये वाली बात है, तो वो अपना इनडायरेक्ट टैक्स वहां पर बन जाता है। सर ये एग्जाम ओरिएंटेड में और रेगुलर में क्या डिफरेंस है? डिफरेंस दरअसल कुछ इस वे में होगा। मैंने टाइम कहां पर शॉर्टन किया है, लाइक like, <clears throat> जैसे जीएसटी पोर्टल का मैं कंपैरेटिवली कम यूज करूंगा। अब यहां पर मैंने रेगुलर बैच में एक डेमोन्स्ट्रेशन दिया था इंजेक्शन लेकर किसी को बुलाकर, ये चीज थोड़ी सी मैं कम करूंगा, कहीं ना कहीं यहीं से निकलेगा समय। कंसेप्ट वाइज मैं कहीं कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं करूंगा, सिलेबस कवरेज में कहीं कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं किया जाएगा, ठीक। एक्स्ट्रा एक्टिविटीज होती हैं, एडिशनल फीचर्स, उनमें थोड़ी सी गिरावट मुझे करनी पड़ेगी ताकि, क्योंकि मेरे सर पे टाइम कॉन्स्ट्रेंट है। तो जो अपना इनडायरेक्ट टैक्स होता है ना, इसको हम लोग बिजनेस टैक्स के नाम से भी जानते हैं साहिब, बिजनेस टैक्स। तो ये बिजनेसमैन के ऊपर ही लगता है, सैलरी वालों से इसका कोई लेना देना नहीं है। अच्छा जी, छोटा सा एग्जांपल लिया है, वैल्यू टेन थाउजेंड की, जीएसटी अठारह सौ रुपये, कुल मिलाकर ग्यारह हजार आठ सौ मेरी पॉकेट में आ जाता है। मुझे बताइए इसमें से मैं मेरा पैसा कितना बोलूं, मेरी फीस क्या ग्यारह आठ सौ या दस हजार? सर मेरी फीस सिर्फ दस हजार है, इसमें से अठारह सौ तो रुपये मुझे गवर्नमेंट को देने हैं, ये मेरा है, ये मेरी फीस है, ठीक है। चूंकि इनडायरेक्ट टैक्स के अंदर मैं आपसे तभी ले पा रहा हूं क्योंकि सरकार ने मुझे बोला है ऐसा करने के लिए कि आप ले सकते हो। दरअसल हिरार, हिरार्की कैसे काम करती है, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया होता है, इसके नीचे एक्ट होता है, इसके नीचे गवर्नमेंट होती है, गवर्नमेंट के नीचे मैं बैठा हूं सप्लायर, और सप्लायर के नीचे रेसिपिएंट बैठे हैं आप। तो गवर्नमेंट ने कहा मुझसे, मैंने कहा आपसे, और सरकार के पास पहुंच गया। सरकार को किसने बोला लेने के लिए? एक्ट ने। एक्ट में पावर कहां से आई? कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया से। तो सर, सर्वे सर्वा कौन है? भारत का संविधान, उसकी छत्र छाया में ही सारे काम किए जाते हैं। चार हजार मेरा खर्चा हुआ, खर्चा पानी काटने के बाद जो आया वो ग्रॉस इनकम आई, और इनकम के ऊपर फिर सरकार कहती है भाई थोड़ा पुल अधूरा पड़ा है, थोड़ा इनकम टैक्स भी लगेगा। थर्टी परसेंट मान लीजिए फ्लैट इनकम टैक्स लगा दिया, अठारह सौ रुपये का वो बन गया, ये अपना डायरेक्ट टैक्स है, तो मेरे बेडरूम में कुल मिलाकर बयालीस सौ रुपये ही पहुंच पाते हैं। सर जो इनडायरेक्ट टैक्स है अपना, वो आपसे लेकर उनको दे दिया, मेरा था ही नहीं, सरकारी पैसा था लेकर दे दिया। फिर लोग चोरी चकारी क्यों करते हैं? इसके पीछे कारण है मोह। जब ग्यारह आठ सौ की फीस आती है तो मुझे लगता है कि पूरा का पूरा पैसा मेरा ही तो है, मेरी ही तो है। और जब देना पड़ता है तो मुझे लगता है कि कोई मुझसे मेरी जान मांग रहा है। ये तो वही वाली बात हो गई कि किसी ने कहा भाई मेरी पत्नी को जरा वहां ऑफ, घर से जरा वहां पर ड्रॉप कर देना पिक करके, हम करने के लिए गए लेकिन रास्ते में मोह हो गया, प्यार हो गया, कर नहीं है तो मेरी है, मैं नहीं दूंगा, मैं नहीं दूंगा। ये कोई तरीका थोड़ी ना भाई। बस सरकारी पैसा था अट्ठारह सौ रुपये, आपसे लेकर उनको देना था, मैं मीडिएटर था, सरकार डायरेक्ट आपसे लेने में दिक्कत थी, इतने सारे बच्चे कैसे कैसे करेंगे, तो बिजनेसमैन को पकड़ लिया भाई, इनके थ्रू कलेक्शन वहां पर कर ली, लेकिन हम बीच में मोह कर बैठते हैं और वो समस्या पड़ जाती है।
चलिए जी, अगला पॉइंट यहां पर आता है हल्दी। हल्दी इकट्ठी करनी है हमें अपने खाने के लिए। हम्म, डेस्टिनेशन प्रिंसिपल की बात करते हैं। यह प्रिंसिपल क्या बोलता है? देखिए, वर्ल्ड वाइड दुनिया में दो तरह के प्रिंसिपल टैक्सेशन के काम करते हैं। एक होता है ओरिजिन प्रिंसिपल, एक होता है डेस्टिनेशन प्रिंसिपल। डेस्टिनेशन प्रिंसिपल यह कहता है कि गुड्स और सर्विसेज जहां पर कंज्यूम होते हैं, जहां पर उनका एंड यूजर होता है, उस कंट्री, उस स्टेट को रेवेन्यू मिलता है। और वैसे भी एक बात बताइए, आप हरियाणा के और मैं दिल्ली का, ठीक, मैं आपको सर्विस दे रहा हूं, दस हजार की फीस मान लीजिए, अठारह सौ रुपए का जीएसटी लगता है। आप जानते हैं इस अठारह सौ में से नौ सौ रुपए तो सीजीएसटी फंड में चले जाएंगे सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में, बाकी जो आठ सौ रुपए है वो लॉजिकली किसको मिलना चाहिए? सर लॉजिकली मिलना चाहिए, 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 चाहिए। देखिए, सरकार ने भी बोला था कि टैक्स का पैसा बारिश बनकर घूमकर आप ही के ऊपर बरसेगा, आप ही को भिगोएगा, आप ही को ठंडक देगा। तो ये पैसा तो आपकी जेब से निकला था ना, तो अल्टीमेटली बारिश आपके हरियाणा में होनी चाहिए डेवलपमेंट की, और बारिश तब होगी हरियाणा में जब पैसा हरियाणा सरकार के पास पहुंचेगा। तो यही है डेस्टिनेशन प्रिंसिपल का बेस कि भाई बारिश आप ही के ऊपर होनी चाहिए, एंड यूजर के ऊपर होनी चाहिए। तो जहां पर वो गुड्स कंज्यूम किया जा रहा है, जहां पर उसका एंड यूजर है, उस स्टेट को पैसा दिया जाएगा। कहते हैं अगर मान लीजिए इंडिया के बाहर से गुड्स इंडिया में अगर आया है तो एंड यूजर ऑफ गुड्स और सर्विस इंडिया में है, देन टैक्स जाएगा, then tax goes to Indian government, Bharat सरकार को यह पैसा चला जाएगा। ठीक है जी। इसके अगर मान लीजिए ऐसे हो, इंडिया से इंडिया के बाहर आया हो तो, तो वैसे में टैक्स का पैसा किसको जाएगा? टैक्स अमाउंट ये चला जाएगा, गोस टू यूएसए गवर्नमेंट। लेकिन अगर ऐसा हुआ क्या भला कि मान लीजिए इंडिया के बाहर से कोई गुड्स इंडिया में आया, यहां पर आकर उसने टप्पा खाया, हम्म, और टप्पा खाने के बाद मतलब आई मीन टू से कि यहां आपने उस पर होम कंजम्पशन यानी इंडिया के लिए क्लियर करवा लिया और इस पर यहां इंपोर्ट ड्यूटी भर दी। इंपोर्ट ड्यूटी भरने के बाद फिर आपने क्या मूड हुआ पता नहीं, उसे श्रीलंका, श्री राधे श्री राधे श्री राधे, आपने उसे श्रीलंका के लिए एक्सपोर्ट कर दिया। तो as per the destination principle the end user situated in Sri Lanka, so tax मिलना चाहिए इसके ऊपर टू श्रीलंका। लेकिन प्रॉब्लम क्या है ब्रदर, इंडियन गवर्नमेंट इस पर इंपोर्ट ड्यूटी ले चुकी है, अब क्या करे? अच्छा, उनकी भी बात गलत नहीं थी उस समय, जब गुड्स ने यहां पे आके टप्पा खाया तो उन्हें लगा कि भाई आप यहां इंडिया में इस्तेमाल करोगे तो उन्होंने पैसे ले लिए इंपोर्ट ड्यूटी के नाम पर, लेकिन आपने अगला टप्पा खिला दिया श्रीलंका में जाकर, इंडिया में यूज ही नहीं किया। सरकार कहती ठीक है यूज नहीं किया, तो इसके एक्सपोर्ट जब ये आप करके चलोगे ना ऐसे, जब आप इसे यहां से <clears throat> एक्सपोर्ट कर रहे हो ना, तो हम इसमें क्या करेंगे, आपको ऑन एक्सपोर्ट हम रिफंड कर देंगे, रिफंड ऑफ इंपोर्ट ड्यूटी, जिसे कि हम ड्यूटी ड्रॉबैक के नाम से भी जानते हैं, ड्यूटी ड्रॉबैक के नाम से जानते हैं। तो ड्यूटी ड्रॉबैक आपको यहां पर दे दिया जाता है। तो अल्टीमेटली डेस्टिनेशन प्रिंसिपल वर्क करके चलता है। तो यहां इसका आंसर है कि भाई what about tax paid to, तो रिफंड हो जाएगा इसका यहां पर आकर, और वो भी एज <clears throat> ड्यूटी ड्रॉबैक के रूप में ये पैसा वापस मिल जाता है। राधे राधे राधे। ये छोटी मोटी बात दे रखी कि वाई टैक्स, वो जो हमने बात की है, what is tax, compulsory extortion, type हो गए, डायरेक्ट इनडायरेक्ट हो गए, डेस्टिनेशन प्रिंसिपल हो गया। डायरेक्ट इनडायरेक्ट के अंदर एक छोटा सा पॉइंट रह गया था, वो आपका मैं कवर कर देता हूं, रीडिंग बाकी रह गई थी इसकी। Incidence of tax borne by the person on whom it is levied, और यहां पर एंड यूजर के द्वारा, अल्टीमेट यूजर के द्वारा बेयर किया जाता है। ये प्रोग्रेसिव नेचर का होता है, जबकि ये रिग्रेसिव नेचर का होता है। प्रोग्रेसिव नेचर का मतलब डायरेक्ट टैक्स कैसे हो गया, जैसे इनकम टैक्स है आपका, एक लेवल तक कमा रहे हो आपके ऊपर टैक्स नहीं आएगा। थोड़ा ज्यादा कमाया थोड़ा हमें दे जाइए, थोड़ा और कमाया थोड़ा और ज्यादा दीजिए, थोड़ा और कमाया सरचार्ज तक मांग लेते हैं आपसे। लेकिन आपका जो इनडायरेक्ट टैक्स है से जीएसटी, वो वैसा नहीं है। ये मोबाइल फोन भिखारी अपने भीख के पैसों से खरीदे या अंबानी साहब खरीदे, भाई सबके लिए जीएसटी का रेट एक समान रहेगा। ये समभाव में जीता है। भगवत गीता भी यही सिखाती है, व्यक्ति को ज्यादा उथल पुथल नहीं करनी चाहिए जीवन में। समभाव, खुशी मिल जाए तो उसे सहन करने की क्षमता होनी चाहिए, गम मिले तो गम के सागर में नहीं डूबना चाहिए, और दिमाग का कटोरा बड़ा रखना चाहिए। मेरे सामने कोई भी गिलास अगर आता है, यहां पर रखा था पता नहीं कौन ले गया, या कोई भी कप है, आप उसमें तब तक भरते हैं जब तक कि निकलना शुरू नहीं हो जाता। अगर फैलना शुरू हो जाएगा, उसे ओवरफ्लो होगा, तो वहीं भरना बंद कर देंगे। ऐसे ही ये कायनात हमें उतना देती है जहां तक हमारे दिमाग से छलके ना। छलकने का मतलब यह है घमंड हो जाना, दिखावा करना। कल को आपके पास एक करोड़ रुपया भी आएगा, लेकिन एक करोड़ में आप हाथ पैर फेंकने लग गए, शो ऑफ करने लग गए, लोगों को चीरने फाड़ने लग गए, भाई साहब प्रकृति बोलेगी इसका कटोरा भर गया, बस इसे ज्यादा मत देना वरना ये डस्ट्रॉयर बन जाएगा यहां पर आकर। मैं कह रहा हूं एक करोड़ ना इतना बड़ा कटोरा नहीं, बाल्टी टब लेके बैठना यहां पे कि दस करोड़, बीस करोड़, पचास करोड़, सौ करोड़ भी आए ना, तब भी आप ऐसे ही रहो, संभाव में रहो कि कुछ आ गया तो फर्क ना पड़ रहा, हल्का फुल्का नुकसान हो गया तो फर्क ना पड़ रहा। संभाव समंदर की तरह बनना सीखना है आपने, ना सूखता है ना उफान मारता है।
तो ये संभव वाला है आपका जीएसटी। अब आता एक और कॉन्सेप्ट, सीएसटी का कॉन्सेप्ट हम देखने के लिए जा रहे हैं। सर इसकी क्या जरूरत है, तो खत्म हो गया, इक्का दुक्का प्रोडक्ट पे अभी भी है, चिंता नहीं करें, लेकिन ये कंसेप्ट समझना जरूरी है। ये आपकी फाउंडेशन स्टोन्स चल रहे हैं, इन्हीं के दम पर आप मेरे आगे पूछे जाने वाले जो क्वेश्चंस होंगे उनके ठीक से आंसर कर पाएंगे। अच्छा यह बात, हाँ यही बात है। <clears throat> एक ये मिस्टर एक्स यूपी का है और ये हरियाणा गवर्नमेंट हो गई, ऊपर यूपी गवर्नमेंट हो गई इसके सर पे, और ये बंदा कहाँ का है, रजिस्टर्ड इन हरियाणा, ये बंदा हरियाणा का था और यूपी से हरियाणा माल जाता है, फिर हरियाणा से पंजाब बेच दिया जाता है। कुछ क्वेश्चंस है हमारे पास। गुड्स बेचा गया, वैल्यू दस हजार रुपए की थी और सीएसटी सिंप्लिसिटी के लिए रेट दस परसेंट मान लेते हैं, ये ग्यारह हजार का यहां पर बिलिंग हो जाती है। मेरा पहला क्वेश्चन, सीएसटी का अमाउंट कौन सी स्टेट को मिलेगा, यूपी को मिलेगा या हरियाणा को मिलेगा? अच्छा, मिलना किसको चाहिए, जो पूछ रहा हूं उसका जवाब देना। सर अभी ताजा ताजा पढ़ा है डेस्टिनेशन प्रिंसिपल, उसके अकॉर्डिंग क्योंकि गुड्स का डेस्टिनेशन हमें यहां दिख रहा है प्राइमा फेसी इनिशियली, तो इसको मिलना चाहिए, मिलना तो इसको चाहिए, लेकिन प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं दिखता। क्यों? क्योंकि जब यूपी वाला बंदा, ये जो बंदा है यूपी वाला मिस्टर एक्स, ये चूंकि कारोबार लेके बैठा है यूपी में, तो रजिस्टर्ड होगा बंदा ये इन यूपी। अगर आप कहते हो कि हरियाणा ये जमा करा के आएगा तो हरियाणा सरकार क्वेश्चन मार्क लगाएगी, अबे तू कौन, क्या मैं खामोखा, मतलब वहां रजिस्ट्रेशन लेना पड़ेगा तभी डिपॉजिट कर पाएगा। कल को इसने वेस्ट बंगाल को बेचा, फिर पंजाब को बेचा, फिर वहां बेचा, तो जितने स्टेट को बेचेगा, जहां जहां इसका कस्टमर होगा वहां वहां जाकर रजिस्ट्रेशन कराएगा। Is it practically possible? The answer is no. तो मरता क्या नहीं करता, हमारे पास ऑप्शन बस सिर्फ एक ही बचता है कि भाई आप ये पैसा यहां दे दीजिए, अपनी ही सरकार को दे दीजिए, यूपी स्टेट को दे दीजिए। और यहीं से सिलसिला शुरू हुआ कि जो सीएसटी आपका वो फॉलो करने लगा, क्या भला मजबूरी में ये फॉलो करने लगा ओरिजिन प्रिंसिपल ऑफ टैक्सेशन, क्योंकि प्रिंस, क्योंकि डेस्टिनेशन प्रिंसिपल यहां पर नहीं लग पा रहा था, ये मजबूरी थी, शौक में नहीं किया, मजबूरी में से फॉलो करना पड़ा है। अब गुड्स पहुंचेगा यहां पर सामने वाले के पास, क्या सामने वाले बायर को जहां पर वो रजिस्टर्ड है, ये बंदा कहां रजिस्टर्ड है, ये बंदा रजिस्टर्ड इन हरियाणा है, तो क्या हरियाणा गवर्नमेंट इस बंदे को इस एक हजार रुपए के सीएसटी का क्रेडिट दे देगी? The answer is no. हां, अगर ऐसा होता कि किसी तरीके से पैसा इनकी जेब में होता तो ये क्रेडिट भी देते कि चल ठीक है इतना तो आ गया, बाकी और एडिशनल जो बने वो दे देना, लेकिन इनको तो पैसा मिला ही नहीं है, तो यहां पर क्रेडिट कभी भी नहीं दिया जा सकता है। तो सीएसटी का क्रेडिट नेवर, मैं लिखूंगा यहां पर नेवर अलाउड, कभी भी अलाउ हो ही नहीं सकता है। अच्छा जी, अब यहां आते हैं, मान लीजिए अब इनकी कॉस्ट क्या पड़ी सर, क्रेडिट नहीं मिलेगा तो कॉस्ट ऑब्वियस सी बात है ग्यारह हजार की पड़ती है। सर इनका प्रॉफिट कितना है? सर जी प्रॉफिट एज्यूम कर लेते हैं हम, इलेवन थाउजेंड की पड़ी, चार हजार प्रॉफिट एज्यूम कर लेते हैं, पंद्रह हजार एज्यूम, एज्यूम कर लेते हैं, पंद्रह हजार का अपना ये बनता है। सीएसटी ने भी फिर आगे पंजाब बेचा है तो वो आएगा पंद्रह सौ रुपए का यहां पर आ जाएगा और ये सोलह हजार पांच सौ बन जाएगा। यहीं से जन्म होता है कास्केडिंग इफेक्ट का, टैक्स ऑन टैक्स। आप जो दस परसेंट लगा रहे हैं पंद्रह हजार पे लगा रहे हैं, पंद्रह हजार में ग्यारह हजार भी एक कंपोनेंट और ग्यारह हजार के अंदर ये एक हजार रुपया भी शामिल है जो सीएसटी का था। तो सीएसटी के ऊपर अगेन सीएसटी यहां लग जाता है और इसे बोलते हैं हम लोग कास्केडिंग के नाम से जानकर चलते हैं। तो पुराने सिस्टम के अंदर जो पहला डिमेरिट था वो यहां पर आ जाता है, कास्केडिंग इफेक्ट मतलब टैक्स ऑन टैक्स ये लगा दिया जाता है। राधे राधे, ठीक। उसके बाद <clears throat> आगे बढ़ते हैं, सीएसटी मनी किसको जाएगा? ये स्टेट को जाएगा या सेंट्रल गवर्नमेंट को जाएगा? सर ये बात as per constitution of India, जब जब गुड्स की सेल होगी उसका जो अमाउंट बनेगा टैक्स का वो स्टेट गवर्नमेंट को जाएगा, ऐसा संविधान में लिखा हुआ है, स्टेट को जाएगा। अब कौन से स्टेट को जाएगा? देना तो चाहते थे डेस्टिनेशन स्टेट को, पर मजबूरी में ये देना पड़ गया हमें, ओरिजिन स्टेट को यहां पर देना पड़ जाता है। अगला point, what about credit to buyer? Never allowed. And last question is, CST goes to state government, then why law? Central government ने लॉ क्यों बनाया है? क्योंकि नाम क्या है इसका? सेंट्रल सेल्स टैक्स। नाम से ऐसा लगता है जिसका कलेक्शन वगैरह सब सेंट्रल गवर्नमेंट करती होगी। जी नहीं, सेंट्रल गवर्नमेंट इसका कलेक्शन नहीं करती है। सेंट्रल गवर्नमेंट ने सिर्फ लॉ बना कर दिया है। काय को मिलना कुछ है नहीं तो लॉ काय को बनाया? लॉ बनाना भी सेंट्रल गवर्नमेंट का एक मजबूरी थी <clears throat> वो इसलिए कि ये इंटरस्टेट ट्रांजैक्शन पे लगता है। जब एक ही स्टेट से दूसरे स्टेट में माल जाता है तो यूपी से गुड्स गया आपका हरियाणा, हरियाणा से पंजाब है, पंजाब से राजस्थान है, क्रॉस बॉर्डर ट्रांजैक्शंस हैं। अगर मान लीजिए स्टेट लेवल का लॉ होता तो सबका अलग-अलग अपना अपना लॉ होता, इसकी अंडरस्टैंडिंग ए होती, ये बी बोल रहा होता, ये कोई सी पढ़ रहा होता, ये डी पढ़ रहा होता। तो डेफिनेटली चूंकि प्रोविजन सबके अलग-अलग हो जाते तो यहां पर डिस्प्यूट्स आपके सामने निकलकर आ ही जाते मालिक हर हाल में। तो उन डिस्प्यूट को रोकने के लिए एक ही तरीका था कि इनके बीच में हमें एक यूनिफॉर्म लॉ चाहिए था। <clears throat> और जो यूनिफॉर्म लॉ है वो कोई स्टेट तो बना नहीं सकता, वो सेंट्रल गवर्नमेंट ही बना कर देगी। तो सेंट्रल गवर्नमेंट यहां आई और सबके लिए कहा कि ठीक है, हम आपका सीएसटी का एक यूनिफॉर्म जो सबके लिए एक जैसा होगा यूनिफॉर्म लॉ बना देते हैं, ऐसे करके मालिक बोल दिया जाता है। लेकिन यहां से एक मन में डाउट आता है, चलो स्टेट के बीच में तो आपने संभाल लिया कि स्टेट की लगाम सेंट्रल गवर्नमेंट के हाथों में है, लेकिन what about the country level, India, Pakistan, Germany, इनके बीच में अगर व्यापार होगा तो क्या करेंगे, समस्या तो वहां भी आएगी। तो उसके लिए इनके ऊपर लगाम कसकर बैठा है डब्ल्यूटीओ, और डब्ल्यूटीओ के डायरेक्शंस के अंदर जो कस्टम लॉ है अपना, जो पढ़ेंगे आप, वो एक प्रकार का यूनिफॉर्म लॉ है एवरी कंट्री में। हालांकि अपना अपना है, लेकिन यूनिफॉर्मिटी मेंटेन करा रखी है डब्ल्यूटीओ ने, ताकि बायर सेलर यानी इंपोर्टर एक्सपोर्टर के जो अंडरस्टैंडिंग है वो ठीक से बनी रहे, कोई किसी प्रकार के डिस्प्यूट्स लॉ को लेकर ना हो जाए, ऐसा वहां पर बता दिया जाता है। <clears throat> प्रेम से बोलेंगे राधे राधे, ठीक राधे। और वैसे मैं आपको बता दूं, चूंकि इंटरनेशनल लेवल का लॉ है आपका कस्टम लॉ, इसी के चलते जीएसटी आने पर कस्टम लॉ पर एक रत्ती का इफेक्ट ही पड़ा होगा मात्र, कितना, एक रत्ती का। कुछ करस्पॉन्डिंग चेंजेस हुए, हल्के फुल्के चेंजेस करस्पॉन्डिंग, इक्का दुक्का जगह, वरना ये अनटच्ड और लाइक कोई इफेक्ट इस पे अदरवाइज नहीं पड़ा है। हमने पुराने सिस्टम की कुछ बातें कर ली हैं और नए सिस्टम के अंदर हम एंट्री करने के लिए जा रहे हैं। और यहां पर बता दें कि जो <clears throat> नहीं, अभी पुराना ही चल रहा है, अभी जस्टिफाई करेंगे अभी हम कि जीएसटी क्यों आया, पुराने की अभी बात कर रहे हैं, थोड़ा सा फिर नए की बात करेंगे। तो हम जानते हैं कि व्यक्ति जैसे कर्म करता है, कर्मों के मुताबिक ही उसे सजा दी जाती है। <clears throat> अगर कोई व्यक्ति मैन्युफैक्चरिंग करने का बुरा कर्म करता है तो उसकी सजा मिलती है सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी के रूप में, और यह पैसा जाता है सेंट्रल गवर्नमेंट को। अगर कोई व्यक्ति सेल ऑफ गुड्स का घिनौना काम करता है तो उसे सजा मिलती है वैट या सीएसटी के रूप में सजा दी जाती है, जो पैसा जाता है स्टेट गवर्नमेंट को। अगर कोई व्यक्ति सर्विस देने का, सर्विस का प्रोविजंस करता है, सर्विस देता है, तो उस पर सर्विस टैक्स लगा दिया जाता था और ये पैसा जाता था अपना सेंट्रल गवर्नमेंट को। ये छोटी सी बातें हैं जो आपको शायद पता होनी जरूरी है। ट्रेड का लेवल होगा सदियों से और आज भी वही चलता आ रहा है। तीन लेवल होते हैं, एक होता है इंट्रा लेवल, एक होता है इंटर स्टेट और एक होता है इंटरनेशनल। <clears throat> तो यहां पर और जो बिजनेसमैन होते हैं उनको तीन कैटेगरी में डिवाइड किया जाता है, एक मैन्युफैक्चरर हो गया, ट्रेडर हो गया और आपका सर्विस प्रोवाइडर हो गया। तो यहां पर मैन्युफैक्चरर ने मैन्युफैक्चरिंग की और मान लीजिए ये एक हजार रुपए का यहां पर था और इस पर एक्साइज ड्यूटी लग गई यहां सौ रुपए की, कीमत हुई ग्यारह सौ रुपए की। वैट कौन से वैल्यू पे लगना चाहिए लॉजिकली? वैट मान लीजिए सिंप्लिसिटी के लिए रेट दस परसेंट का मान लेता हूं, वैट लॉजिकली लगना चाहिए यहां पर अपने एक हजार के ऊपर, क्योंकि सौ रुपये मेरा तो है ही नहीं, सरकारी पैसा है, आपसे लिया है, वहां दे दिया जाएगा, खत्म कहानी। ये मेरे टर्नओवर का हिस्सा भी नहीं बनता है। बुक्स में एंट्री भी यही पास करूंगा, bank account debit to sale, sale में आएगा एक हजार, टू टैक्स पेबल वो आ जाएगा मेरा सौ रुपये। लेकिन जानते बूझते हुए भी ये लगाया गया ग्यारह सौ के ऊपर और एक सौ दस यहां निकल के आता है। और यहां से एक बार फिर से कास्केडिंग हमें देखने को मिल जाता है, टैक्स के ऊपर टैक्स लग गया, यानी कि ड्यूटी के ऊपर अपना वैट का लोड आ गया है इस तरह से। <clears throat> अब आगे बढ़ते हैं। मान लीजिए इस सामान को खरीद कर ये बंदा ले आता है, इसका जो प्रॉफिट एलिमेंट है सपोज कर लेते हैं भाई वो अपना दो सौ रुपए का बंदा प्रॉफिट कमाता है। <clears throat> हमें बताइए इस बंदे की जो कॉस्ट पड़ेगी वो कितनी पड़ेगी? सर इसकी जो कॉस्ट पड़ेगी वो वो कितने की पड़ेगी, इसमें देखना पड़ेगा कि इसे किस किस का क्रेडिट मिलेगा। ट्रेडर आदमी जो कि एक स्टेट लेवल के मैटर पे काम करता है, स्टेट लायबिलिटी स्टेट में ही उसका रजिस्ट्रेशन है, क्या उसे सेंट्रल लेवल के जो टैक्स चुकाए हैं उनका क्रेडिट मिल जाएगा? अच्छा चलो मिल भी गया, यूज कर पाएगा क्या? आउटपुट लायबिलिटी स्टेट लेवल की है, उसके अगेंस्ट क्या सेंट्रल लेवल के क्रेडिट को इस्तेमाल कर पाएगा? The answer is no. मतलब मोटी बात यह कि इसे सेंट्रल एक्साइज का क्रेडिट मिलने वाला नहीं है, और जिस भी टैक्स का क्रेडिट नहीं मिलेगा वो इसकी कॉस्ट का पार्ट बन जाएगा पक्का पक्का। वैट का क्रेडिट मिल जाएगा, हाँ वैट तो स्टेट लेवल है, इसको वैट का क्रेडिट मिल जाएगा। तो बंदे की जो कॉस्ट पड़ेगी वो पड़ेगी यहां पर आकर ग्यारह सौ रुपए की, ठीक। एंड उसमें अपना ये प्रॉफिट मार्जिन ऐड कर दिया दो सौ रुपए का, तो कुल मिलाकर तेरह सौ रुपए पे आगे बेचेगा। तो तेरह सौ पे आने के बाद में अब मान लीजिए दस परसेंट का फिर से वैट लगता है, तो यहां पर एक सौ तीस रुपये ये अपने इसके आ गए, तो चौदह सौ तीस रुपये ये मालिक ऐसे करके आ जाते हैं। राधे राधे। आप गौर से देखिए एक बार फिर से कास्केडिंग आ रहा है, वन थ्री डबल जीरो के अंदर ग्यारह सौ की कॉस्ट शामिल है और ग्यारह सौ के अंदर सौ रुपए का जो कंपोनेंट आप देख रहे हैं ये वाला, ये एक्साइज ड्यूटी का, एक बार फिर से इस पर वैट का लोड आ गया है। जब जब टैक्स ऑन टैक्स होगा प्रोडक्ट की कीमतें बढ़ेंगी <clears throat> और उसका सीधा असर कस्टमर के ऊपर जाएगा, कंज्यूमर के ऊपर जाएगा, प्रोडक्ट महंगे होते चले जाएंगे। सर्विस प्रोवाइडर की बात करते हैं। <clears throat> अब इसके लिए मुझे बताइए मालिक यहां पर आकर कॉस्ट क्या पड़ी बंदे के लिए, इसको क्या वैट का क्रेडिट मिल जाएगा? नहीं। सर्विस टैक्स सेंट्रल लेवल का टैक्स है, आउटपुट लायबिलिटी उसकी सेंट्रल लेवल पे आएगी, इसलिए बंदे को कोई किसी प्रकार का यहां पर आईटीसी वाईटीसी मिलने वाला नहीं है। तो कॉस्ट जो जाएगी इसकी वो वन फोर थ्री जीरो जाएगी, और जब जब क्रेडिट नहीं मिलते हैं तब तब वो हमारी कॉस्ट का पार्ट बनता है, और अपना इसके ऊपर सर्विस टैक्स और लगाएगा, प्रॉफिट एलिमेंट वगैरह जोड़ते जोड़ते। तो मैं आपको बस ये समझाना चाहता हूं कि समस्याएं हैं, और पहली बड़ी समस्या ये निकल के आई है कि यहां पर टैक्स ऑन टैक्स की भारी समस्या देखने को मिल रही है, कास्केडिंग इस पे आ रहा है। ठीक, ये कास्केडिंग आपका यहां भी आएगा। अगर मान लीजिए हम इंटरस्टेट काम करते हैं, एक हजार रुपए की वैल्यू ये आती है, सेंटर एक्साइज ड्यूटी ये आ गई सौ रुपए की, ग्यारह सौ रुपये ये हो जाता है। सीएसटी रेट मान लेते हैं दस परसेंट का, तो वो भी ग्यारह सौ पे आएगा। सेम प्रॉब्लम यहां पर अराइज हुई, बारह सौ दस ये हो गया, <clears throat> बारह सौ दस अपना ये हो गया। <clears throat> वैल्यू ऑफ गुड्स क्या आई, इसको किसका कोई क्रेडिट मिलेगा? पिछले वाले को फिर भी वैट का मिल गया था, लेकिन सीएसटी का तो क्रेडिट कभी किसी को मिला ही नहीं आज तक। तो इसकी जो वैल्यू बनेगी वो बारह सौ दस प्लस दो सौ रुपये का हमने प्रॉफिट मान लिया इसका ऑलरेडी, तो ये आ गया अपना one four one zero. CST अगर दस परसेंट से मान लेते हैं तो एक सौ इकतालीस रुपये का ये आ जाएगा। तो जी एक पाँच पाँच और एक ऐसे करके हमारी बात करा दी जाएगी। फिर इसको क्या आ, किसी का कोई क्रेडिट मिलेगा? नहीं। सीएसटी स्टेट गवर्नमेंट को गया है, सर्विस प्रोवाइडर को भला कैसे क्रेडिट मिल जाएगा? नहीं मिलेगा, बिल्कुल नहीं मिलेगा। स्टेट लेवीज में वो आ जाता है। तो इस बंदे की अगेन कॉस्ट पड़ेगी वन फाइव फाइव वन पड़ेगी, क्योंकि इसको सीएसटी का क्रेडिट मिलने वाला नहीं है। मुझे बताइए अगेन एक बार फिर से कास्केडिंग की बू आ गई या नहीं आई? यस सर, फिर से कास्केडिंग यहां पर हो रहा है। ठीक है जी। जहां तक सवाल है अपने इंटरनेशनल ट्रेड का, तो भाई मेरे इस पर ये अनटच्ड रहा है, इस पर कोई इफेक्ट नहीं आया है। ये पहले भी ऐसे चलता था, आज भी वैसे ही चलता है। तो पुराने समय के अंदर भाई क्या सीन था, इंपोर्ट ऑफ गुड्स हम किया करते थे, इस पर इंपोर्ट ड्यूटी भरनी होती थी। एक्सपोर्ट जब करते हैं तो डेस्टिनेशन प्रिंसिपल बीच में आ जाता है, उस पर कोई टैक्स नहीं जाता है। इंपोर्ट ऑफ सर्विस में सर्विस टैक्स लगता था और वो भी आरसीएम रिवर्स चार्ज में भरना पड़ता था। एक्सपोर्ट ऑफ सर्विस पर कोई किसी प्रकार के टैक्स की बात होती ही नहीं थी और आज भी लगभग वैसे ही चीजें आएंगी, बस सर्विस टैक्स की रिप्लेसमेंट हो जाएगा जीएसटी का, वरना बाकी सारी चीजें जो की त्यों ही आपकी रहने वाली हैं। राधे राधे। तो यहां पर आकर एक तो हो गया कास्केडिंग, आपकी क्वेरी आती है। अच्छा एक चीज और है, क्योंकि मैं ये रिकॉर्डिंग करता हूं just after just after regular batch जो मेरा लाइव चल रहा है उसके बाद में करके चलता हूं, तो उन बच्चों ने जो जो Queries पूछी उन Queries को मैं इनबिल्ट करता हुआ चल रहा हूं। यहां पर क्वेरी आई थी कि यार डबल टैक्सेशन और कास्केडिंग में इफेक्ट क्या है, अक्सर ये प्रॉब्लम बनी रहती है, जरा खुल के बताइएगा। बताते हैं। डबल टैक्सेशन वो क्या है? डबल टैक्सेशन का मतलब होता है बाबू मेरे कि जहां पर हम हमारा कि कोई चीज गुड्स है या सर्विस है, ये पोजीशन हमारी ब्लर हो जाती है, ब्लर ब्लर हो जाती है, धुंध छा जाती है, समझ नहीं आता कि लड़का है कि लड़की है। मैंने गुड्स को हमेशा मेल बोला है और इसको फीमेल की तरह यहां पर ट्रीट किया है, लेकिन देखने से भाई पता ही लग रहा कि लड़का है या लड़की है।
तो क्या होता था मैं आपको बताता हूं डबल टैक्सेशन की कथा के साथ में, कि जैसे मान लीजिए पुराने समय के अंदर हम लोग रेस्टोरेंट में जाया करते थे, वहां पर जाकर ये वैल्यू हमारी आती थी, मान लो हजार रुपए का हमारा ये खाना खाया हमने, इसके ऊपर वैट लगता था। प्रॉब्लम क्या है कि देखिए अगर ये गुड्स है, मेल है, तो इसके ऊपर वैट लगेगा और ये जाएगा पैसा स्टेट गवर्नमेंट को, और अगर ये फीमेल यानी सर्विस है तो इस पे आएगा सर्विस टैक्स और ये जाएगा अपना सेंट्रल गवर्नमेंट को। तो इस चक्कर में खींचातानी हुआ करती थी। और क्या करते थे कि ये भाई ये स्टेट वाले बोलते थे ये सेल ऑफ गुड्स है और लगाइए, सिंप्लिसिटी के लिए दस परसेंट का मान लेता हूं, ये लगा दिया, कीमत आ गई अपनी ग्यारह सौ रुपए की। और फिर सर्विस टैक्स वाले बोलते कि नहीं नहीं ये तो भैया रे सर्विस है, और इन्होंने भी एक कंसेशनल रेट से मान लो छह परसेंट से लगा दिए, इन्होंने यहां पर आकर साठ रुपए इन्होंने लगा दिए, तो बताइए ग्यारह सौ साठ, यानी एक ही समय में यहां पर मान लिया इसे बॉय कि लड़का है और यहां पर मान लिया इसे लड़की कि भाई ऐसे करके है। तो जब आप ये डिसाइड ही नहीं कर पा रहे कि गुड्स है कि सर्विस है, और कोई भी चीज एक समय में एक ही तो हो सकती है, या तो लड़का या लड़की। आप बोलोगे थर्ड जेंडर, थर्ड जेंडर में या तो लड़की के कैरेक्टरिस्टिक ज्यादा होते हैं या लड़की के या लड़के के, किसी एक के कैरेक्टरिस्टिक ज्यादा होते हैं। तो जिसके कैरेक्टरिस्टिक, कैरेक्टरिस्टिक ज्यादा होंगे मैं उसमें से क्लासीफाई कर दूंगा, दोनों इकट्ठे कुछ जैसी चीज नहीं होती है। तो यहां तो एक बार लड़की मान लिया, उसी चीज को दोबारा लड़का मान लिया, एक बार मेल मान लिया, एक बार फीमेल, डबल टैक्सेशन इसे कहते हैं। जब गुड्स और सर्विस का ब्लर हो जाता है उसे बोलते हैं। तो ध्यान दीजिए, लाइफ में या तो कोई चीज गुड्स होती है या सर्विस होती है, लेकिन यहां पर ऐसा हो रहा था। यह सिर्फ एक एग्जाम्पल नहीं है, ऐसा एक वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट सर्विस हुआ करता था, उसके अंदर यह समस्या थी। सॉफ्टवेयर के अंदर यह समस्या थी कि गुड्स और सर्विस दोनों मानकर एक ही टाइम पर उनके हम टैक्स लगाया करते थे। सर जीएसटी में आके इसका सोल्यूशन मिल गया है क्या? हां मिल गया है। जीएसटी में सोल्यूशन क्या है? गुड्स हो या सर्विस हो, इंट्रा हो या इंटर हो, एक कसम खा रखी है कि जब जब जीएसटी लगेगा, यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानि भवत भारत, जब जब जीएसटी लगेगा दोनों प्रकार की सरकारों को खाने के लिए मिलेगा पैसा, यह बोल दिया गया है। दोनों सरकारों को खाने के लिए मिलेगा भैया रे, फिर तो चाहे गुड्स मान लो चाहे आप इसे सर्विस मान लीजिए, कोई दिक्कत वाली बात हमें यहां पर नहीं लगती, आपको जो ठीक लगे आप उसे यहां पर मान सकते हैं वैसे करके। तो आज रेस्टोरेंट के केस में, हाँ जी, अरे कहीं कहीं से आवाज आ रही थी बड़ी खतरनाक खतरनाक से, मुझे पॉज करना पड़ा दो मिनट के लिए बीच में। तो, <clears throat> तो ये थी अपनी डबल टैक्सेशन <clears throat> जैसी बातें थी। लेकिन अब आज की डेट में क्या है कि इनको रेस्टोरेंट को मान लिया गया है सर्विस। अब सर्विस मानोगे जीएसटी आएगा, आधा आधा बढ़ जाएगा दोनों में। अच्छा गुड्स मानते तो तब भी आधा आधा ही बढ़ता, तब भी ये आधा आधा ही बढ़ता मालिक।
तो ये था जी। अब बढ़ते हैं आगे की तरफ, और इतना सब होने के बाद में आप देख लीजिए कास्केडिंग इसमें हुआ करता था, डबल टैक्सेशन इसमें आया करता था, मल्टीपल टाइप ऑफ टैक्सेस इसमें थे, और मल्टीपल <clears throat> टाइप ऑफ टैक्स होने के चलते मल्टीपल कंप्लायंसेस भी ऑटोमेटिकली इसके अंदर आ जाएंगे, वो भी आपके यहां पर दे रखे थे। तो ये प्रॉब्लम्स थी, इन प्रॉब्लम से निजात पाने के लिए आपका जीएसटी इंट्रोड्यूस किया गया। नंद के आनंद भयो जय कन्हैया लाल की। तो क्या-क्या चेंजेस आए? नंबर एक, जो पहले आया करता था यहां पर कास्केडिंग, उस कास्केडिंग को खत्म कर दिया गया। अब कास्केडिंग नहीं आएगा, पहले आता था अब नहीं आएगा। पर सर क्या लिखा 99.99% खत्म हुआ है। हाँ मेरे बच्चा, मेरी बात तो समझो, डिटॉल भी पूरे कीटाणु कहां मार पाता है, इक्का दुक्का कीटाणु तो फिर भी रह जाता है ना। कोलगेट पूरे कीटाणु मार पाता है, ना लाइजॉल पूरे कीटाणु मार पाता है, इक्का दुक्का कीटाणु से भी छूट गया, बट लगभग सब खत्म ही है कास्केडिंग। डबल टैक्सेशन की जो समस्या थी वो पहले बहुत होती थी, अब खत्म ही है, लगभग खत्म है। इक्का दुक्का कहीं देखने को मिल जाए तो उसके लिए <clears throat> कह नहीं सकते, और कहां पर है वो बता दूंगा मैं आपको कि यहां पर आ रहा है। ठीक, मल्टीपल टैक्स अपने हुआ करते थे और मल्टीपल टैक्स के चलते मल्टीपल कंप्लायंसेस थे और मल्टीपल एक्ट अपने बने हुए थे, और इनके चलते मल्टीपल टैक्सेबल इवेंट भी आपकी काम कर रही थी। अब एक टैक्स है, सिंगल पॉइंट प्रोसीजर है, और जितनी भी आपकी पुराने समय के अंदर अब अलग-अलग टैक्स थे तो उनकी अलग-अलग हो गई ना अपनी अपनी टैक्सेबल इवेंट। तो अब जीएसटी एक है तो इसकी अपनी टैक्सेबल इवेंट सिर्फ एक ही है जिसका नाम है सप्लाई। किया कुछ नहीं है, जो पुरानी टैक्सेबल इवेंट हुआ करती थी उन सभी को एक थैले में बंद करके थैले के ऊपर लिख दिया है सप्लाई, चाहे वो सेल हो, बार्टर हो, लीज हो, लाइसेंस हो, एक्सचेंज हो एंड ऑल, सबको एक थैले में बंद करके नाम लिख दिया सप्लाई। पर्सन या टैक्स पेयर को मैन्युफैक्चरर, सर्विस प्रोवाइडर वगैरह वगैरह के नाम से बुलाया जाता था, लेकिन अब उनका एक नाम दे दिया गया है, वही टैक्सेबल पर्सन, सप्लायर, मैं सप्लायर, आप रेसिपिएंट। और जो लेवल हुआ करते थे पहले तीन थे, इंट्रा, इंटरने-, इंटरस्टेट और इंटरनेशनल, लेकिन अब, अब इंटरस्टेट के ही दो मायने कर दिए गए हैं। इंटरस्टेट का मतलब एक स्टेट से दूसरे स्टेट में है ही है, एक यूटी से दूसरी यूटी में भी आ गया, यूटी टू स्टेट भी आ गया, चाहे कंट्री टू कंट्री क्यों ना हो फिर भी उसे इंटरस्टेट ही बुलाया जाएगा। तो इंटरनेशनल जैसे वर्डिंग्स हमारे जीएसटी में मिलने वाले नहीं हैं। <clears throat> तो ये था जी अपना पुराना और नए को मैंने एक तरह से साइड बाय साइड रखा, और चार मेजर कमियां थी जो एक से लेकर चार नंबर के पॉइंट पर लिखी हैं, cascading, double taxation, multiple tax, multiple compliances. और इन चारों प्रॉब्लम का सोल्यूशन लेकर आया आपका जीएसटी। आ ही गया तो मिलवाइए, मिलवाते हैं।
जो आपका जीएसटी है ये गुड्स और सर्विसेज पे लगने वाला एक टैक्स है मालिक। गुड्स और सर्विसेज पे, यानी कि गुड्स या सर्विस का होना बड़ा जरूरी होता है इसके लिए, सब इसके बिना तो ये मर जाएगा। लेकिन गुड्स या सर्विस के आ जाने मात्र से ही जीएसटी नहीं लग जाता है। इसके अंदर एक हरकत, एक हलचल होनी चाहिए। उसी हलचल का नाम है सप्लाई होनी चाहिए। तो गुड्स या सर्विस की जब सप्लाई होती है तो जीएसटी लगता है। सप्लाई इंट्रा हो सकती है या फिर अपनी इंटर स्टेट भी हो सकती है। इंट्रा कब बोलेंगे? जब जब सप्लाई के ओरिजिन और डेस्टिनेशन के बीच में कोई किसी प्रकार का बॉर्डर ना हो तो बोलते हैं इंट्रा स्टेट। और अगर ओरिजिन और डेस्टिनेशन के बीच में कोई किसी प्रकार का बॉर्डर अगर आ जाता है तो फिर वहां पर उसे बोलते हैं इंटर स्टेट। बॉर्डर दो स्टेट के बीच का हो सकता है, बॉर्डर दो यूटीज के बीच का हो सकता है, बॉर्डर दो कंट्री के बीच का हो सकता है, बॉर्डर एक तरफ यूटी एक तरफ स्टेट, ये हो सकता है। कैसा भी हो बॉर्डर हो, बॉर्डर है तो इंटर, नहीं तो इंट्रा। जब इंट्रा होती है तो आपका मान लीजिए ये कीमत है यहां पर दस हजार रुपए, सीजीएसटी और एसजीएसटी आपके पिक्चर में आ जाते हैं, ये करके दस हजार आठ सौ, ये ग्यारह आठ सौ मालिक आ जाता है। जो आपका ये नौ सौ रुपये है ये चला जाता है सेंट्रल गवर्नमेंट के पास, सीजीएसटी फंड में ये मूव कर जाता है, और ये वाला आपका एसजीएसटी फंड के अंदर स्टेट के पास में पहुंचा दिया जाता है। सर कौन से स्टेट के पास जाएगा, कौन सी, क्या दूसरी भी दिख रही कोई स्टेट, एक ही तो है, यहां पर यूपी स्टेट के पास से पैसा पहुंच जाएगा। लेकिन जब हम लोग बात करते हैं इंटर स्टेट को लेकर तो वहां पर क्या बोलते हैं भला? तो भाई <coughs> वहां पर मुझे कुछ नहीं पता, मैं तो इतना जानता हूं कि दो ही तो टैक्स बने हैं, जीएसटी के दो फाड़ हैं, एक सीजीएसटी और एक एसजीएसटी, और कुछ है ही नहीं। तो यहां पर अगर वैल्यू आती है टेन थाउजेंड रुपीज की तो मैं तो वही लगाऊंगा, सीजीएसटी नौ सौ रुपये का, एसजीएसटी लगाया जाएगा यहां पर नौ सौ रुपये का, ग्यारह आठ सौ की बात अपनी कर ली जाएगी ऐसे करके मालिक, ठीक, यस सर। तो आ, इसमें तो इसके अंदर क्या किया जाना है भैया जी, आ, ये चला जाएगा सीजीएसटी फंड में चला जाएगा सेंट्रल गवर्नमेंट के पास। अब ये पैसा कौन से स्टेट को दिया जाएगा, क्योंकि यहां पर जो मूवमेंट हो रहा है मान लेते हैं ये यूपी टू हरियाणा यहां पर किया जा रहा है। अब बताइए ये पैसा किसको मिलना चाहिए? अगर आप बोलते हो कि यूपी को मिलेगा तो फिर तो भैया आप गलत सोच रहे हो, फिर जीएसटी काय को लाए, फिर तो सीएसटी ही बेहतर था, उसी से काम चल पा रहा था। हमें जीएसटी लाए हैं, हमें डेस्टिनेशन प्रिंसिपल को फॉलो करवाना है, वरना कास्केडिंग फिर जन्म ले जाएगा। तो हमें पहुंचाना तो हरियाणा के पास में ही है, लेकिन कैसे पहुंचाएं? तो इसके लिए एक सॉल्यूशन बनाया गया और कहा कि एक काम करो, एक थैला लेकर आइए। हमने कहा लेकर आते हैं थैला। हम गए, एक थैला लेकर यहां से आते हैं और बोले कि भाई इसमें तुम्हारा सीजीएसटी कितना है थैले में, सो ये नौ सौ रुपये, तो सीजीएसटी हमने ये डाल दिया नौ सौ रुपये का। भाई इसमें एसजीएसटी कितना है, हमने कहा एसजीएसटी करा नौ सौ रुपये। हरियाणा का है, हमने कहा हरियाणा वाले का एसजीएसटी है, करा ठीक है कोई बात नहीं, हमने इसको भी यहां पर डाल दिया। हमने लिफाफे को बंद कर दिया, पैकेट को बंद कर दिया, इसके ऊपर लिख दिया आईजीएसटी, इंटीग्रेटेड जीएसटी, बंधा हुआ जीएसटी, यही बन गया। लिफाफे पर लिख दिया बंधा हुआ जीएसटी, आईजीएसटी। और अब किसको देके आए? हमने इसे सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ उछाल दिया। बेबी कैच, बेबी ने कैच कर लिया, सेंट्रल गवर्नमेंट ने कैच कर लिया। कैच करने के बाद सेंट्रल गवर्नमेंट को ओ हो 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 सीजीएसटी, सेंट्रल गवर्नमेंट ने इसे सीजीएसटी फंड में ट्रांसफर कर दिया। हरियाणा वाला एसजीएसटी करे हाँ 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 हाँ, तो भाई हरियाणा को दो इसे, तो ये हरियाणा के जीएसटी फंड में ट्रांसफर कर दिया जाएगा बाय द सेंट्रल गवर्नमेंट। तो और ये क्या है, ये क्या बच गया? ये आईजीएसटी का लिफाफा है, ये तो लिफाफा है, टैक्स तो निकल गया, ये तो खोखला है, वेस्ट है, डस्टबिन में डालो रे। तो आईजीएसटी गया डस्टबिन में। तो आईजीएसटी प्रैक्टिकली कोई टैक्स है ही नहीं, टैक्स सिर्फ दो ही हैं, सीजीएसटी और एसजीएसटी। तो वही यहां पर हमने लिखा है, आप देख सकते हैं, और वो ऐसे करके है कि आईजीएसटी लगेगा कहने को तो, लेकिन आईजीएसटी क्या है? IGST a sum total of CGST and Haryana GST इस क्वेश्चन के अंदर। तो नौ सौ रुपये ये था, नौ सौ ये था, दस हजार ये था, और अट्ठारह सौ रुपये का दोनों जोड़ के ये आईजीएसटी आ जाता है, और ये ग्यारह हजार आठ सौ की मालिक यहां पर बात हो जाती है। राधे राधे। ठीक, यहां पर सब लिखा हुआ है, जीएसटी गुड सर्विस के ऊपर लगता है, सप्लाई होगी तभी लगाया जाएगा। एक इंटरस्टेट हो गई, एक इंट्रास्टेट हो गई, जो मैंने अपने मुखमंडल से बोला है सारा यहां पर लिखा हुआ है आसान भाषा में। और यहां पे कराई है मैंने कुछ प्रैक्टिस कि भाई अगर महाराष्ट्र से यूपी गया, यूपी से वहां आया, तो पहले फंड कहां जाएगा। सीधी सी बात है, अगर ट्रांजैक्शन आपकी इंट्रा है फिर तो सीजीएसटी लगेगा और करस्पॉन्डिंग उस स्टेट का अपना एसजीएसटी लग जाएगा, और सीजीएसटी का सीजीएसटी फंड में जाएगा, एसजीएसटी का एसजीएसटी फंड में चला जाएगा। अगर आईजीएसटी लगा है, क्रॉस बॉर्डर ट्रांजैक्शन है, तो IGST first goes to central government, उसमें से आधा सीजीएसटी फंड में चला जाएगा और बाकी आधा अपना, अ, एसजीएसटी फंड के अंदर चला जाएगा। एक और सवाल मन में आता है, sir what about Daman to Daman, UT to UT क्या किया जाता है? तो यहां पर बोलते हैं भैया जी जैसे मान लीजिए आपकी जो वैल्यू आ रही है ये, ये है टेन थाउजेंड रुपीज की, तो इंट्रा ट्रांजैक्शन है, सीजीएसटी आएगी यहां पर नौ सौ रुपये की और साथ में यूटीजीएसटी अपना आ जाएगा। स्टेट के पास एसजीएसटी फंड अलग-अलग हैं, इकतीस स्टेट हैं, सबके पास अलग-अलग हैं, लेकिन, लेकिन जो यूनियन टेरिटरीज हैं उनके लिए चूंकि it is operated by central government ना, सीजीएसटी भी सेंट्रल गवर्नमेंट और इसे भी सेंट्रल गवर्नमेंट ही पकड़ के रखती है, तो एक ही फंड बना हुआ है, तो इसके लिए नौ सौ रुपये यहां पर चले जाएंगे। और इस प्रकार से ये जो कहानी है, जो कथा है, ग्यारह हजार आठ सौ पे आकर ये रुक जाती है। प्रेम से बोलेंगे <coughs> राधे राधे।
ठीक है सर जी, तो वो सारी बात लिखी हुई है और प्रैक्टिस मैंने आपकी यहां पर दे रखी है विद सॉल्यूशंस किस तरह से है। बात करते कि कुल मिलाकर अब अगला पायदान पे आ गए, हमारे पास कुल मिलाकर कितने स्टेट हैं और कितने यूनियन टेरिटरीज हैं। तो बचपन में आप पढ़ते आए थे, बचपन का प्यार मेरे भूल नहीं जाना रे, सात, आप सात यूटीज पढ़ते हुए आए हैं। जागो रे, ये बच्चों को जगाने के लिए है। चलो, सात यूटीज पढ़ते आए हैं। आज थोड़ा बाइफर्केट कर लेते हैं। पांच उसमें से प्योर यूटीज हैं जो प्योरली सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा एडमिनिस्टर की जाती हैं। दो उसमें से मिली जुली बात है, मिक्स यूटीज के नाम से बुला देते हैं। अंग्रेजी में बोले तो यूनियन टेरिटरी विद लेजिस्लेचर ऐसे बोलते हैं। कुछ पावर सेंट्रल गवर्नमेंट के पास होती है, कुछ पावर स्टेट के पास में होती है। स्टेट का अपना सीएम होता है। For example Delhi, Delhi police Modi ji के हाथ में है और जो दिल्ली के स्कूल अस्पताल वगैरह ये केजरीवाल साहब के हाथ में है। बटी हुई है पावर, तो उसे बोलते हैं मिक्स यूटी। तो दिल्ली और पौंडीचेरी ये दो अपनी हुआ करती थी और पांच अपनी प्योर यूटी थी। इसके बाद दो घटनाक्रम हुए, एक हुआ यहां पर डी मर्जर और एक हुआ यहां पर आकर मर्जर। डीमर्जर हुआ जम्मू कश्मीर का। जम्मू कश्मीर पहले स्टेट होता था, अभी वो यूनियन टेरिटरी है और यूनियन टेरिटरी भी दो बनी हैं, एक लद्दाख और एक rest of Jammu and Kashmir. Ladakh pure UT में शामिल किया गया और rest of the Jammu Kashmir mix UT में है, यानी कि rest of the Jammu Kashmir के अपने सीएम होंगे, कुछ पावर सीएम के पास में, कुछ पावर सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में होती हैं। तो यहां पर जो प्योर यूटी बनी तो उसे यूटी की संख्या एक बढ़ जाती है लद्दाख के चलते हुए, और यहां से स्टेट की संख्या एक घट जाती है जम्मू कश्मीर के हटने से, और यहां पर एक मिक्स यूटी की संख्या बढ़ जाती है। मतलब एक स्टेट घटा है और दो जगह यूटीज बढ़ गई हैं, एक मिक्स यूटी और एक अपनी प्योर यूटी। फिर हुआ है यहां पर मर्जर, दो छोटी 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 यूनियन टेरिटरी थी जिसमें दादर एंड नगर हवेली, दमन एंड दीव, इन दो छोटी छोटी को मर्ज करके एक बना दी गई। नाम वही रखा, दोनों का मिक्स करके नाम भी जोड़ दिया जिस जो, जो कहते हो, ताकि प्रॉपर एडमिनिस्ट्रेशन इनका हो पाए। जब कोई चीज बहुत छोटी होती है तो उसका एडमिनिस्ट्रेशन भी नहीं हो पाता है प्रॉपर तरीके से, बहुत बड़ी होती तो भी ठीक से एडमिन नहीं हो पाती है। तो <coughs> इसके चलते हुए इस टू इन वन के चक्कर में यहां पर एक यूटीज घट जाती है, क्योंकि पहले दो थी, अब वो काउंटिंग में एक आएगी तो एक घट गई, तो अल्टीमेटली एक बड़ी एक घटी, पांच प्योर यूटी आज भी हैं। आपके जो ये तीन मिक्स यूटी हो गई और 28 आपके नेचुरल स्टेट रह गए, 29 माइनस वन करके। अब सवाल ये उठता है कि जो आपकी मिक्स यूटीज हैं इनको आप क्योंकि लड़का और लड़की दोनों के कैरेक्टरिस्टिक हैं, यूटी के भी कैरेक्टरिस्टिक हैं और स्टेट के भी कैरेक्टरिस्टिक हैं। तो बोले क्या, स्टेट बोले कि यूटी बोले, बोलने से फर्क पड़ता है। वो कैसे? जैसे मान लीजिए अगर कोई ट्रांजैक्शन दिल्ली से दिल्ली में हो रही है, है ना, तो हम इसको कैसे देखेंगे कि भाई वैल्यू अपनी यहां पर आ जाएगी टेन थाउजेंड रुपीज की, ठीक है, सीजीएसटी अपना इधर आ जाएगा भाई नौ सौ रुपये का ये आ गया, और प्लस अगर मैं इसको स्टेट की तरह ट्रीट करके चलता हूं तो क्या होगा, तो यहां पर एस जी एस टी अपना ये आ जाएगा, नौ सौ रुपये का ये आ जाएगा, ये पैसा जाएगा सेंट्रल गवर्नमेंट मोदी जी के हाथ में, और ये पैसा चला जाएगा, अगर स्टेट मानते हैं तो ये पैसा चला जाएगा हमारा दिल्ली सरकार के पास में। तो ये पोजीशन है। लेकिन अगर मैं इसे यूटी मानता हूं दिल्ली को, तो जो बचपन में सीखा था, तो ऐसे में डीएल टू डीएल अगर ट्रांजैक्शन होती है यूटी ट्रीट करते हुए, तो उसके साइड इफेक्ट क्या देखने को मिलते हैं, तो वैल्यू आएगी इसकी मान लीजिए टेन थाउजेंड रुपीज की, ये आ गया सीजीएसटी नौ सौ रुपये का, सरकार ऐसे नहीं छोड़ती, और यहां पर आ जाएगा यूटीजीएसटी आ जाएगा नौ सौ रुपये का। ये पैसा सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में जाएगा, ये पैसा भी सेंट्रल गवर्नमेंट के ही कब्जे में चला जाएगा। तो केजरीवाल साहब कहेंगे कि भाई साहब तुम सब मिले हुए हो, मतलब ये कि भाई पुलिस तो तुम्हारे पास में है ही है, पावर पहले से तुम्हारे पास में, पैसा भी ले जाओ, हम क्या सीएम झक मारने के लिए बने हुए हैं यहां पर? तो इसलिए इसको यूटी नहीं माना गया, जो मिक्स यूटीज थी उनको डीम्ड स्टेट का दर्जा दे दिया गया फॉर जीएसटी पर्पस के लिए, कि जीएसटी में इसको स्टेट की तरह ट्रीट करेंगे ताकि सीएम साहब के पास अपने स्टेट का पैसा पहुंच जाए। प्रेम से बोलेंगे <coughs> राधे राधे। अब यहां पर बताया गया है आपके लिए कुछ एक ये लॉज बताए गए हैं मालिक, सीजीएसटी एसजीएसटी। सीजीएसटी का एक एक्ट आपका बना हुआ है, सेक्शन कुल मिलाकर वन से लेकर 174 तक आपके आ रहे हैं। आपके इंटरमीडिएट के अंदर सेक्शन वन से लेकर 53 ए तक के थे, अब और नए बढ़ जाएंगे 54 से लेकर 174 तक के। फाइनल के अंदर ये सारे हैं, पहले वाले भी और अब वाले भी। ऐसा क्यों है? डायरेक्ट टैक्स में जो आपका इनकम टैक्स पढ़ा दिया गया इंटर में, वो फाइनल में नहीं होता है। यहां पर तो फाइनल का और इंटर दोनों का सिलेबस इकट्ठा है। वो इसलिए कि हमारे यहां पर चीजें राउंड राउंड घूमती हैं, लिंकेज फॉर्म में चलती हैं, कि सप्लाई का मतलब वहां पढ़ा दिया तो क्या <coughs> अब उसके बिना काम चल जाएगा यहां पे? नहीं, सप्लाई की परिभाषा आपको आज भी पता होनी चाहिए, तभी काम चलेगा। इसलिए वो सिलेबस कैरी ऑन आपके लिए यहां पर भी किया गया है। तो टोटल वन से लेकर 174 तक सेक्शन आपके सिलेबस में है। एसजीएसटी मैंने बताया सीजीएसटी कॉपी होती है, यूटीजीएसटी आपका not in syllabus, not in syllabus है, और आईजीएसटी आपका सिलेबस में आएगा जिसमें आपके एक से लेकर 25 तक के सेक्शंस आते हैं। जो मदर बॉडी है, जो मेन लॉ है, वो आपका सीजीएसटी है। बाकी आईजीएसटी के अंदर वो जो सीजीएसटी के प्रोविजन है वो तो लगेंगे लगेंगे, कि सप्लाई का मीनिंग जो सीजीएसटी एक्ट में रखा वो तो जो कहते हो यहां पर भी एप्लीकेबल होगा आईजीएसटी पर्पस के लिए। हाँ, कुछ नए सेक्शन जो क्रॉस बॉर्डर वाले हैं वो यहां पर और ऐड ऑन कर दिए गए हैं। तो 174 वो सेक्शन और आपके 25 सेक्शन ये, तब बनता है आईजीएसटी का कंप्लीट लॉ ऐसे करके। आगे है जीएसटी कॉम्पनसेशन सेस एक्ट बना हुआ है आपका 2017 के नाम से। कॉम्पनसेशन सेस होती है जो शुरुआती दौर में यही था कि कहीं स्टेट को कोई नुकसान ना हो जाए जीएसटी के आने से, एक नया लॉ लेकर आ रहे हैं भाई। तो उसमें वादा किया था कि भाई आपको पांच साल तक नुकसान नहीं होने देंगे, तो सरकार ने इनिशियली पांच साल के लिए जीएसटी कॉम्पनसेशन सेस इंट्रोड्यूस किया था, लेकिन वो अभी भी चल रहा है, पांच साल बाद भी चल रहा है, अच्छा खासा मोटा मुनाफा चल रहा है। और जीएसटी ने नुकसान भाई साहब झंडे गाड़ रखे हैं, दो लाख करोड़ पर मंथ का आंकड़ा भी इन्होंने पार कर दिया है। अभी 20 लाख करोड़ का पिछले साल में ही इन्होंने पिछले फाइनेंशियल ईयर के अंदर 20 लाख करोड़ का लेवल टच मारा भाई साहब, मतलब क्रॉस मार दिया उसको, क्या बात है। और एक है कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट 2016, तो ये तो पढ़ा देंगे, इसमें से रेलेवेंट पोर्शन आपको पढ़ाया जाएगा। ये आपका नॉट इन सिलेबस, ये भी आपका सिलेबस में नहीं है, GST compensation cess act syllabus में नहीं है। और इसका एक छोटा सा चैप्टर है, मुख्य गिने चुने जो आर्टिकल्स हैं वो मैं आपसे डिस्कस यहाँ पे करके चलूंगा। तो ये है अपना पूरा स्ट्रक्चर जीएसटी लॉ किस प्रकार से बना हुआ है वैसे करके। अब आता है आपका क्रेडिट का कॉन्सेप्ट मालिक। ये क्रेडिट कॉन्सेप्ट कैसे वर्क करता है, कहां से आया, क्यों आया, इसके लिए मुझे थोड़ी सी मेहनत आपके ऊपर अलग से करनी पड़ेगी। क्या मेहनत, यहां लिखिए जरा, एक बहुत शानदार सी चीज मैं आपको समझाता हूं आज। शानदार सी चीज ये है यार कि देख हमारे पास ना, जो आपको ठीक लगे वो बताना, ठीक है। हमारे पास टैक्स कलेक्ट करने के अलग-अलग प्रिंसिपल्स रहे हैं हिस्ट्री में। फर्स्ट पॉइंट कलेक्शन था। फर्स्ट पॉइंट कलेक्शन में क्या होता था कि देख यहां पर है मैन्युफैक्चरर, शॉर्ट में लिख रहा हूं ध्यान देना, मैन्युफैक्चरर, यहां ये होलसेलर हो गया, यहां ये ट्रेडर हो गया, ठीक है, और यहां ये अपना एंड यूजर हो जाता है, ऐसे करके बोल रहे हैं, ठीक है जी। अब फर्स्ट पॉइंट कलेक्शन बोलता था कि यार आप यहीं टैक्स ले लो, बात खत्म, इधर टैक्स ले लो आप, खत्म कहानी। अगली ट्रांजैक्शन में यहां टैक्स का चक्कर छोड़ो, खत्म करो, जो तो ना बार बार टैक्स लोगे, यहां भी टैक्स छोड़ो आप, खत्म करो। <clears throat> लेकिन इसके अंदर एक प्रॉब्लम है, और वो प्रॉब्लम बड़ी भयानक है कि यहां पूरे चेन के अंदर जितने भी लोगों के प्रॉफिट्स रहे, वैल्यू एडिशंस रहे, उस पर जीएसटी का लोड नहीं आया, मतलब उस पर टैक्स का लोड नहीं आया, सिर्फ फैक्ट्री लेवल पे जो प्राइसिंग थी वही आया। तो यहां पर अल्टीमेटली लेस रेवेन्यू आएगा, पैसा कम आएगा, पैसा आएगा यहां पर कम, लेकिन चोरी चकारी जो इवेजन है, इवेजन भी यहां पर हो पाएगा कम, पैसा कम, इवेजन भी कम, ठीक। अच्छा जी, फिर उन्होंने कहा कि नहीं यार ये मजा नहीं आया, <coughs> दूसरा सिस्टम लाइए।
ये लेकर आए, फिर पिछले से एक्सपीरियंस लेकर लास्ट पॉइंट कलेक्शन अपना लेकर आइए कि टैक्सेशन का ये सिस्टम बनाते हैं। ये वर्ल्ड वाइड प्रिंसिपल्स है कि ये मैन्युफैक्चरर हो गया, ये होलसेलर हो गया, ये अपना ट्रेडर हो गया और यहां पर ये एंड यूजर हो जाता है ऐसे करके। ठीक है जी। क्या किया इन्होंने भाई, इन्होंने कहा कि भाई टैक्स आप यहां पर मत लीजिए, आप टैक्स यहां पर भी मत लीजिएगा, आप टैक्स यहां पर फाइनली ले लीजिएगा, क्योंकि अब ये लास्ट पॉइंट पर जो वैल्यू आ रही होगी इसमें चेन में जितने भी व्यक्ति जुड़े हुए हैं उनका प्रॉफिट एलिमेंट जुड़ा हुआ है, सारे वैल्यू एडिशंस हैं, तो ये फाइनल वैल्यू है जो कंज्यूमर के ऊपर बेयर करनी होती है, तो ये वो वाली वैल्यू आप यहां पर देख रहे हैं, तो भाई उसके ऊपर आप इसे लगा दीजिएगा। ओके सर जी, ठीक है जी। तो लेकिन इसमें एक प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम ये है कि ठीक है जो रेवेन्यू है वो आपको बढ़ा हुआ दिखाई दे सकता है, लेकिन इसमें चोरी इवेजन्स इतने ज्यादा हो जाएंगे कि भाई आप पूछो ही मत। जैसे मान लीजिए, ऐसे समझो कि ये पाइपलाइन है मेरे पास में और यहां पर मैं कुछ पानी इसमें डालता हूं और इसमें कई सारे अगर छेद कर दिए जाएं तो यहां से अगर एक लीटर पानी डालता हूं तो यहां निकलेगा सौ ग्राम। कहने वाला तो थ्योरेटिकली बोल सकता है, जैसे छेद दिखाई ना दे रहे हों कि भाई आ, एक लीटर डालोगे एक लीटर निकलेगा, लेकिन प्रैक्टिकली जो छेद देख पा रहा है वो बोलेगा भाई साहब सौ ग्राम ही निकलेगा। तो यहां पर प्रैक्टिकली, प्रैक्टिकली जो रेवेन्यू है आपका वो डाउन चला जाएगा बिकॉज चोरी ज्यादा हो रही है। <coughs> उन्होंने गवर्नमेंट गुस्से में यार ये क्या तरीका है, इन्होंने एक नया फॉर्मूला और लेकर आए कि ऐसी की तैसी मल्टी पॉइंट टैक्स कलेक्शन का ये कंसेप्ट यहां पर लेकर आ गए। देखते हैं ये कामयाब हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा। उन्होंने कहा देखो ये मैन्युफैक्चरर है, ये होलसेलर है, ये ट्रेडर हुआ, ये आपका यहां पर है एंड यूजर। ठीक है जी। तो भाई यहां भी टैक्स लगाइए, भाई साहब यहां भी टैक्स लगाइए, और भैया जी यहां भी टैक्स लगाइए, हर जगह आप टैक्स लगाओ, तोड़ दो कमर एंड यूजर की। तो अब हर पॉइंट पर मल्टी पॉइंट इन्होंने टैक्स कलेक्शन कर दिया है। इससे कास्केडिंग के ऊपर कास्केडिंग, उसके ऊपर कास्केडिंग, उसके ऊपर कास्केडिंग, बहुत बड़ा बवाल मच जाएगा। यहां पर रेवेन्यू तो मैं मानता हूं, मैं मानता हूं कि रेवेन्यू आपको अच्छा खासा मिलने वाला है, जरूरत से ज्यादा आपको रेवेन्यू मिल जाएगा, लेकिन आप अपना वोट बैंक खो देंगे। अगली बार आपकी सरकार बनने वाली नहीं है। आपका नोट बैंक जरूर चढ़ जाएगा ऊपर, लेकिन वोट बैंक आपका गिर जाएगा, और वोट बैंक खोकर आपने नोट कमा ली तो आपने कुछ भी नहीं कमाया, घाटे का सौदा रहा। अल्टीमेट कस्टमर की कमर टूट जाएगी, महंगाई डायन बहुत बड़ी हो जाएगी। तो ये सिस्टम भी फेल ही रहा। फिर इतना लर्निंग लेने के बाद आखिरकार लेकर आए ये multiple point tax with credit cons <coughs> विद क्रेडिट कॉन्सेप्ट। क्रेडिट का तड़का इन्होंने इसमें और लगा दिया। उसमें क्या लगाया कि ये मैन्युफैक्चरर है, ये होलसेलर है, ये ट्रेडर है और ये आपका यहां पर एंड यूजर मालिक ऐसे करके आ जाता है। इसमें इन्होंने बस ये बात कही है कि देखो भाई, आ, यहां से यहां पर टैक्स लगाइए, यहां टैक्स लगा, यहां आईटीसी मिल गया, इफेक्ट न्यूट्रलाइज। इसे बोलते हैं बी टू बी ट्रांजैक्शन, जब दो बिजनेसमैन के बीच में हो रही है। अगली ट्रांजैक्शन भी बी टू बी है, ये ट्रांजैक्शन भी बी टू बी ही है। कह रहे अगली वाले पे टैक्स लगाइए, इन्होंने यहां पर टैक्स लगाया, यहां बायर को आईटीसी दे दिया, ट्रांजैक्शन न्यूट्रलाइज। अगली ये लास्ट वाली बी टू सी थी, सॉरी। यहां पर कहते फिर टैक्स लगाइए, और चूंकि एंड यूजर है, अब एंड यूजर को तो आईटीसी वाईटीसी नहीं मिलेगा, तो यहां पर आकर अब सरकार का ये रियल में रेवेन्यू बन जाएगा। तो हम क्या करते गए, लगाया टैक्स लगाया क्रेडिट दिया, टैक्स लगाया क्रेडिट दिया, टैक्स। तो यहां तक ये जितना भी टैक्स लग रहा था वो क्यूमुलेट नहीं हो रहा था। अल्टीमेटली यहां पर जो रेवेन्यू आएगा आपका वो कौन सा आएगा, रेवेन्यू आएगा लास्ट पॉइंट कलेक्शन पर जो आता था, लास्ट पॉइंट कलेक्शन वाला रेवेन्यू आपके हाथ में आएगा। और यहां पर उसमें चोरी होती थी ना, यहां इवेजन की कोई गुंजाइश नहीं है, नो इवेजन, क्योंकि यहां पर ऐसे बांध दिया गया है मल्टी पॉइंट टैक्स कलेक्शन करके। तो मल्टी पॉइंट टैक्स कलेक्शन करके रेवेन्यू इफेक्ट न्यूट्रलाइज करके इन्होंने यहां पर ये शानदार सा फार्मूला तैयार कर दिया है। This is your credit concept. ठीक सर जी, उसी चीज को मैंने यहां पर आपके लिए बताया हुआ है, आप देख सकते हैं यहां पे आके कि मैन्युफैक्चरर है, बनाया, टैक्स लिया गया, सरकार को ये दे दिए गए। दूसरा मैन्युफैक्चरर ने वायर से कंप्रेसर बनाया, वैल्यू एडिशन किया, इतना टैक्स लगाया, बोलता है भाई अट्ठारह रुपए तो पहले ही जा चुके हैं सरकार, सरकार के पास में, उतने का क्रेडिट ले लिया, इतना सरकार को और दे दिया। जो जितनी वैल्यू ऐड करता जा रहा है वो उस पर उतना टैक्स भरता चला जाएगा। इसने कंप्रेसर से एसी बनाया, ये बनाया, इसके पास पीछे क्रेडिट एक सौ बिल में एक सौ अस्सी रुपये का था, इससे इसको सेट ऑफ किया, सेट ऑफ करने के बाद में सोलह सौ बीस भर दिए। इसने इतना बनाया, पीछे इतना दे चुका था पिछली ट्रांजैक्शन पे, उसको सेट ऑफ कर दिया, इतना आ गया। अल्टीमेटली आप देखिए नब्बे हजार सरकार के पास रेवेन्यू पहुंच जाता है। लास्ट पॉइंट कलेक्शन अगर होता, सिर्फ पहले तीन स्टेज पे टैक्स लगता ही नहीं, तब भी ये नब्बे हजार ही निकल के आता। तो लास्ट पॉइंट कलेक्शन वाला रेवेन्यू मिल गया और इवेजन रोकने के लिए हमने पाइपलाइन की सुरक्षा बढ़ा दी है। जितना पानी यहां डालता हूं उतना ही पानी वहां निकले, इसके लिए पाइपलाइन की सुरक्षा होनी बहुत जरूरी है, इसमें कोई छेद किसी प्रकार का ना हो जाए, और यही चीज सरकार ने यहां पर अपनाई है। I hope ये बात आपको समझ में आ गई होगी। अब इसके अंदर ये मान लीजिए भाई इसकी इनवर्ड सप्लाई हो गई और यहां पर आकर ये इसकी आउटवर्ड सप्लाई हो जाती है। ठीक, अब इनवर्ड में ये 18,000 का टैक्स पीछे भर के आया था मालिक, इनपुट टैक्स 18,000 था और इनपुट टैक्स ही आगे चल के इनपुट टैक्स क्रेडिट बन जाता है, मतलब जो पहले दे चुके हैं उसको सेट ऑफ कर लेते हैं, इतनी सी बात होती है बस। यहां आपका आउटपुट बनता है 27,000 रुपीज का। अब कहने को तो बड़ा आसान लगता है कि 27 माइनस 18,000 भाई घटा दीजिए, बाकी आपको कैश पे करना। लेकिन इस आईटीसी को यूज करने के कुछ नियम कानून है, मैनर ऑफ यूटिलाइजेशन है, वो हम देखने वाले हैं। परचेस करने पर जो इनवर्ड सप्लाई लेते हैं तो purchase account debit, ITC debit, इसको आईटीसी बुक करना बोलते हैं और ये बुक किया जाता है अंडर सेक्शन 16 में बुक करते हैं, जहां पर 12 कंडीशंस आपकी दी हुई हैं how to book your ITC, वैसे करके बोल देते हैं। ठीक है जी, तो इसके नियम कानून हम ऑलरेडी डिस्कस कर भी चुके हैं, फिर से आपको एक बार बता देते हैं। जैसे मान लीजिए ये आपका यहां पर आईटीसी है, इनपुट टैक्स क्रेडिट है, और यहां आपका ये आउटपुट टैक्स बनता है। C I S C I S C I S C I S, कैसे? C G S T, I G S T, S G S T, वैसे करके है। तो पहले अपने अपने के लिए इस्तेमाल करा दीजिए, C G S T C G S T के लिए, I G S T I G S T के लिए और S G S T S G S T के लिए, काम खत्म। अब क्या आई C G S T I G S T के लिए इस्तेमाल हो सकता है? हाँ हो सकता है, क्योंकि आईजीएसटी में सीजीएसटी का ही कंपोनेंट होता है। अच्छा जी, क्या आपका ये सीजीएसटी इसके लिए इस्तेमाल हो सकता है? एसजीएसटी के लिए नहीं, लेवल डिफरेंट आ जाता है। आगे आईजीएसटी आईजीएसटी के लिए तो हो गया, क्या ये सीजीएसटी के लिए इस्तेमाल हो सकता है? हाँ पॉसिबल है, क्योंकि इसमें सीजीएसटी कंपोनेंट होता है। इसके लिए इस्तेमाल हो सकता है? हाँ हो सकता है, इसके लिए कंपोनेंट होता है। अब कंपोनेंट पे ये मत बोलना कि हाँ मैं तुमसे प्यार तो करती हूं पर एज ए फ्रेंड, कि कर तो सकते पर आधा आधा उधा कुछ नहीं, उसको सब बाद में देखेंगे हम चल के। मैनर ऑफ पेमेंट का चैप्टर आएगा, सेक्शन उसमें आएगा एक, उसके तहत हम एडजस्टमेंट कर लेंगे। अभी जो जितना है वैसे अपना यूज करना है, आधे वाधे के चक्कर आप यहां पर यूटिलाइजेशन के समय नहीं देखेंगे। एसजीएसटी अपने के लिए इस्तेमाल हो पाएगा, एसजीएसटी आईजीएसटी के लिए भी इस्तेमाल हो पाता है, द आंसर इज यस, यहां के लिए भी इस्तेमाल हो पाएगा। और जैसे ये है वैसे ही अपना यूटीजीएसटी होता है। <clears throat> तो जो यूटीजीएसटी है मालिक, आ, तो पहले अपने के लिए इस्तेमाल होगा, अपने की प्यास बुझाएगा, बचेगा तो आईजीएसटी के लिए भी इस्तेमाल कर दिया जाएगा। लेकिन इसके अंदर ये तो आपका यहां लिखा है, इसमें अपने कुछ इंटरनल और एक्सटर्नल सीक्वेंसेस होते हैं। जहां तक सवाल है एक्सटर्नल सीक्वेंस का, तो वो आपका ये दिया हुआ है, और जहां तक सवाल है इंटरनल सीक्वेंस का, तो वो मैं आपको यहां पर दिए देता हूं, इंटरनल सीक्वेंस यहां दे देते हैं। कैसे भला? तो पहले आपको ये करना होता है, आईजीएसटी को ठिकाने लगाना है। ठिकाने लगाने के लिए क्या करना पड़ेगा, पहला नंबर इसका आएगा, पहले इसको अपने को खिलाएगा, बचेगा जो <coughs> उसमें सीजीएसटी और बी ही इसको दे रहा हूं। किसी भी रेशो में किसी भी तरीके से आप कर सकते हैं, पूरा आप सीजीएसटी के लिए यूज कर लीजिए, पूरा एसजीएसटी के लिए कर लीजिए, आपको जो ठीक लगे आप वैसा यहां पर कर सकते हैं।
उसके बाद फिर बात करते हैं सीजीएसटी पहले अपने की प्यास बुझाएगा, अपने से बचेगा तो फिर वो आईजीएसटी के लिए इस्तेमाल कर दिया जाएगा। इस सीक्वेंस आपको फॉलो करने, इंटरनल भी और एक्सटर्नल भी। दूसरे नंबर पे ये हो गया। अब तीसरा नंबर आएगा अपना एसजीएसटी या सीजीएसटी का। ये दरअसल क्या होता है, सीजीएसटी एसजीएसटी एक व्यक्ति की दो पत्नियों के समान होते हैं जो एक साथ डाइनिंग टेबल पर नहीं बैठ सकती हैं। एक ट्रांजैक्शन में या तो एसजीएसटी आएगा या फिर यूटीजीएसटी आएगा, एक ही ट्रांजैक्शन में <coughs> दोनों नहीं आ सकते हैं। ठीक है जी। तो तीसरे नंबर पर एसजीएसटी पहले अपने के लिए इस्तेमाल हो गया और जो बचेगा वो अपना यहां के लिए इस्तेमाल करवा दिया जाएगा, वैसे कल बोल देते हैं। वैसे यूटीजीएसटी <clears throat> पहले अपने के लिए इस्तेमाल होगा, बचेगा तो उसे आईजीएसटी के लिए इस्तेमाल करवा दिया जाएगा। राधे राधे, ठीक राधे। तो ये था मैनर ऑफ यूटिलाइजेशन। ये सारी बात आपकी यहां पर मैंने एक बार फिर से शब्दों में लिख दी है कि कौन किसके प्रति, कि आईजीएसटी पहले अपने के लिए, फिर इनके लिए किसी भी रेशो में किसी भी तरीके से। सीजीएसटी सेकंड नंबर पे पहले अपने के लिए, बचेगा तो आईजीएसटी। ऐसे एसजीएसटी पहले अपने के लिए, बचेगा तो आईजीएसटी, या फिर या तो ये होगा या ये होगा। यूटीजीएसटी पहले अपने के लिए, बचेगा तो आईजीएसटी के लिए इस्तेमाल करवा दिया जाएगा। एसजीएसटी यूज नहीं हो सकता सीजीएसटी के लिए, और ऐसे ही वाइस वर्सा भी पॉसिबल नहीं है। वैसे ही यूटीजीएसटी भी आईजीएसटी एंड वाइस वर्सा भी पॉसिबल नहीं है। छोटा सा यहां पर एक एग्जांपल दिया है, जरा देखते हैं कि क्या हम इंटरनल और एक्सटर्नल सीक्वेंस को मैच कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे। सबसे पहले हमें आईजीएस देख रहे हैं, यहां पे हम हमारा टोटल आउटपुट जीएसटी 62,000 रुपीस का है, टोटल आईटीसी हमारे पास 60,000 का है, आईटीसी 6,000, 20 ये रहा, 10 ये रहा और 30 ये रहा। ठीक, तो सबसे पहले हमें आईजीएसटी को यूज करना, तो लेके चलिए आईजीएसटी को। तो पहले अपने के लिए इस्तेमाल करा दिया, पूरा पूरा लुल हो गया है तो खत्म हो गया। यहां पर आकर हमारे हाथ में बचता है अभी 5,000 रुपए का आईजीएसटी का क्रेडिट। इसको यूज करेंगे हम किसी भी रेशो में किसी भी तरीके से। मैंने 2 और 3 कर लिया, आप इसे 3,000 2,000 कर सकते हैं, 2,500 2,500 कर सकते हैं, पूरा 5,000 किसी को दे सकते हैं। आप जो करेंगे सब सही होगा, ये लॉ के मुताबिक यहां पर रिकमेंड कर दिया गया है। अब इनका जो बैलेंस बचता है वो यहां पर 10,000 तो ये बचा और आपका 32,000 ये बचता है। क्या आईजीएसटी का बैलेंस खत्म हो गया है? यस। जब वो खत्म हो जाए, एग्जॉस्ट हो जाए, अब अगले नंबर पे आइए, सीजीएसटी का क्रेडिट पकड़िए। सीजीएसटी 10,000 था, पहले अपने की प्यास बुझाएगा, 10,000 यहां पर दे दिया और बुझ गया, खुद भी बुझ गया, खत्म हो गया। तो ये अपना नील यहां पर आ जाता है और ये भी नील अपना यहां पर हो गया और ये बचता है अपना 32,000 ये आ जाता है। एसजीएसटी पहले अपने की प्यास बुझाएगा, 30,000 यहां पर आ जाएगा और जो बचेगा वो 2,000 आपको ई कैश लेजर से, लायबिलिटी रजिस्टर से आपको पे ऑफ करना पड़ जाएगा। तो यह है इसको यूज करने का एक तरीका, ऐसे करके मालिक बोल दिया जाता है। ठीक बेबी, यस सर। <clears throat> अब आगे क्या है, आगे लिए चलते हैं आपको। अब हम ये an analysis of pre and post, ये जनरल नॉलेज के लिए है कि पहले <coughs> कौन कौन से टैक्सेस हुआ करते थे, प्री जीएसटी, वैट, ये वो फलाना ढिमका, एस्थेसी, बहुत सारे टैक्स आपके हुआ करते थे, कई तरह के सेस हुआ करते थे। सभी प्रकार के सेस को हवन कुंड में डालकर इसको जीएसटी में परिवर्तित कर दिया गया, धर्म परिवर्तन इनका कर दिया जाता है। लेकिन कुछ आज भी अडिग हैं, अड़ियल हैं, जो कि त्यों रहे, जैसे कि एक्सपोर्ट ड्यूटी, इंपोर्ट ड्यूटी। खैर इनका तो सीन अलग है, ये अपने अपने अलग अलग कारणों से जीएसटी में शामिल नहीं हुए, उसकी दावत में जाकर नहीं बैठे, ये तो इंटरनेशनल लेवल का लॉ है, इस चक्कर में नहीं बैठ पाया। दूसरा, entertainment tax levied by local bodies ने, म्युनिसिपैलिटी ने लगाया है, तो वो तो नहीं आएगा, वो नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि लोकल अथॉरिटीज का जीएसटी में कोई किसी प्रकार का कंट्रीब्यूशन नहीं है, ना लेना एक ना देना दो। हाँ, अगर यही आपका लगाया होता entertainment tax by the state government, तो वो तो खत्म हो गया भाई साहब, वो खत्म हो गया, लेकिन लोकल बॉडीज म्युनिसिपैलिटी वाला नहीं है। ये हैवी रेवेन्यू था, स्टेट गवर्नमेंट को छोड़ने को बिल्कुल भी तैयार नहीं हुए, करे जान दे देंगे पर ये नहीं छोड़ेंगे। Stamp duty, road tax, passenger tax, toll tax, property tax, ये आज भी इस कायनात में जिंदा हैं। ये कहीं ना कहीं ज़ोंबी की तरह जीएसटी के आसपास घूमते रहते हैं, जो परिवर्तित नहीं हो पाए, जीएसटी नहीं बन पाए। राधे राधे। पुराने और नए टैक्स की बात करते हैं कि पुराने क्या थे और नए क्या थे। <coughs> मैंने तीन कैटेगरी बनाई है, एक में डाले हैं ये, एक में डाला है टोबैको और एक में डाला है अदर्स। जो आपके alcoholic liquor for human consumption, I am not talking about liquor for industrial consumption, जो आपका ह्यूमन कंजम्पशन के लिए है, शराब की बात कर रहा हूं बे, उस पर सरकार को मोटी एक्स, स्टेट एक्साइज ड्यूटी मिलती है और सेल्स टैक्स मिलता है, उस पर अपना जीएसटी नहीं लगाया जाएगा। ये ओल्ड हो गए, ये अपना न्यू टैक्स हो गया, मतलब जीएसटी वाला हो गया। क्या यहां जीएसटी लगेगा? नहीं लगेगा। फाइव पेट्रोलियम प्रोडक्ट, कहते हैं ना कि शराब पीकर गाड़ी ना चलाएं। शराब कौन पीता है? इंसान, और पेट्रोल पीती है गाड़ी। तो दोनों में अपना अपना लिक्विड नहीं होना चाहिए। आपने पी रखी है तो गाड़ी में पेट्रोल नहीं होना चाहिए, और गाड़ी में पेट्रोल तो आप में दारू नहीं होनी चाहिए। यमुना एक्सप्रेसवे जो नोएडा से पहुंचता है आगरा, उस पर पता क्या लिखा है? Liquor and petrol don't mix well. करे शराब को आप जिसमें मर्जी मिलाइए, सोडा मिलाइए, पानी मिलाइए, जूस मिलाइए, समय ठीक से मिलेगी, बट पेट्रोल के साथ मिक्स नहीं होती है। कहने का मतलब ये है शराब पीकर गाड़ी ना चलाएं। ठीक है जी। तो ये आज भी पुराने ढर्रे पे चल रहे हैं। पेट्रोलियम प्रोडक्ट फिर भी जीएसटी में आने के चांसेस हैं, लेकिन शराब ना कभी जीएसटी में थी, ना है, ना कभी आएगी। ऐसा क्यों बोल रहा हूं? संविधान की बातें पढ़ेंगे तब बताऊंगा। ठीक है जी। इस पे फाइव पेट्रोलियम प्रोडक्ट पे सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी लगती है, सेल्स टैक्स भी लगता है। ओह, टोबैको पे, टोबैको पे सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी भी लगती है और इसके ऊपर जीएसटी भी लगाया जाता है। ये चीटिंग है। मतलब कैसे? <coughs> ये 28% से, ठीक है। क्या था, जैसे मान लीजिए किसी प्रोडक्ट पर पुराने समय के अंदर सेंट्रल एक्साइज का रेट जो था वो 12% था, मान लीजिए वैट उसका 14% बनता था, तो 26%, तो मोटा मोटी 28% वाली कैटेगरी में 28% जीएसटी में इनको लाके रख दिया गया। अब अगर ऐसा होता है यहां पर कि जैसे मान लीजिए 12% की ये है भैया, 12% की ये है, 14% का ये था, 28 कर दिया, दोनों को काट के 28 करते बात समझ में आ रही है। लेकिन क्या किया इन्होंने, इन्होंने इसको तो काट दिया कि भाई सेल्स टैक्स तो नहीं ले रहे हैं, लेकिन इसके साथ साथ जीएसटी के साथ साथ हम ये नहीं छोड़ेंगे। अब वही वाली बात है, चैनी खैनी चैन से मजा लो, ये रहा चैनी खैनी, मैं खाता नहीं भाई, दिखाने के लिए कर रहा हूं, चैनी खैनी चैन से मजा लो। क्या बोल रहा है इसमें? टोबैको यूजर्स डाई यंगर, तंबाकू खाने वाले जवान मर जाते हैं, तंबाकू सेवन यानी अकाल मृत्यु। <laughs> इसके ऊपर लगता है, गौर से देखो इस पैकेट को, मालिक बता रहे हैं हम आपको, तो इसके ऊपर सिर्फ और सिर्फ लगना चाहिए था जीएसटी, लेकिन सरकार ने कहा ऐसी की तैसी, कौन रोड पे आ रहा है चैनी खैनी लेकर के हमारी मांगें पूरी करो, हमारी मांग, इतना महंगा क्यों कर दिया, ऐसा नहीं होता। तो यहां पे सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी भी आपकी लगेगी और साथ में इसके ऊपर जीएसटी भी लगाया जाएगा। और मजे की बात यह है कि इसके ऊपर कॉम्पनसेशन सेस भी लगाया जाता है, ऐसे करके बोल रहे हैं। हाँ, कॉम्पनसेशन सेस कैसे लगता है सर? जैसे मान लीजिए ये आपकी वैल्यू है 100 रुपए की, इस पे आपका जीएसटी यहां पर आ जाएगा, यानी कि सुनो ऐसे बताता हूं, यानी टोबैको के ऊपर सबसे पहले लगेगा 100 रुपए की वैल्यू, अगर है, लिख ही दूं क्या, टोबैको की अगर वैल्यू 100 रुपए की आ रही है तो पहले आएगी सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी आएगी इसके ऊपर 10 रुपए की मान लेते हैं, सिंप्लिसिटी के लिए ये आ गया 110। अब आएगा जीएसटी ऑन 110, आए ये तो कास्केडिंग आ गया, इसलिए तो बोला था कि कहीं कहीं रह गए कीटाणु कुछ कुछ। 110% ये आएगा, तो एक सौ दस into point two eight, thirty point eight ये हो गया। और उसके बाद अब आएगी आपकी यहां पर कॉम्पनसेशन सेस, कॉम्पनसेशन सेस आएगा 35% से। सर ये किसके ऊपर लगता है? ओ भाई साहब, जिस वैल्यू पे जीएसटी लगता है उसी वैल्यू पर कॉम्पन सेस नॉर्मली टैक्स अमाउंट के ऊपर लगती है, लेकिन ये, ये तो भैया रे इसी पे लगेंगे, ये गाड़ी तो यूं ही चलेगी। तो 35 रुपए ये हो गए, तो एक प्लस ये 30.8 प्लस 35 प्लस 110, जोड़ लो भैया, आप ही गुणा जो भाग कर लीजिए कि कहां पर क्या निकल कर आ रहा है। तो 110 तो अपना ये आ गया, उसके बाद 30.8 ये आ गया, उसके बाद 35 आपका ये आ गया, कुल मिलाकर 175.8 ये बन जाता है ऐसे करके। तो देख लो 100 रुपए से कहां पहुंच गया। तो इफेक्टिवली देखा जाए तो 76% का टैक्स इसके ऊपर लग जाता है रे। देख लिया आपने, आप कहते कि इसकी कीमतें कम करो, तो यहां तक की बात यह हो जाती है मालिक। तो रेस्ट ऑफ द जो गुड्स हैं, जो रेस्ट ऑफ द गुड्स हैं वो सब के सब आपके पुराने नहीं नए जीएसटी का ही हिस्सा बनाए जाएंगे। राधे राधे। तो हमने कितना काम निपटा लिया बे? हमने यहां पर आकर काम निपटा लिया है अपना। भैया जी बताए देते हैं आपको टैक्स क्या है, कितने तरह का होता है, वो हमने देख लिया है। डेस्टिनेशन प्रिंसिपल की हमने बात कर ली, जहां पर कंज्यूम होगा। कंसेप्ट ऑफ सीएसटी देखा, ओरिजिन प्रिंसिपल को फॉलो करता है, क्रेडिट इसका मिलता नहीं है सामने वाले व्यक्ति को। और फिर हमने देखा कि किस प्रकार से पुराने सिस्टम के अंदर चार दिक्कतें थी, multiple tax, multiple compliance, cascading double taxation. फिर देखा इंट्रा इंटर से जीएसटी लग जाता है, सीजीएसटी एसजीएसटी की हम लोग बात करके चलते हैं, फिर उसकी ये प्रैक्टिस है। उसके बाद हमने देखा कि कुल मिलाकर हमारे पास में 28 नेचुरल, 3 डीम्ड, 31 स्टेट है, 5 यूनियन टेरिटरी है, अलग अलग प्रकार का आपका यहां पर ये लॉ बना हुआ है। फिर आता है अपना ये क्रेडिट कॉन्सेप्ट, जिसको हमने देखा कि क्रेडिट का कंसेप्ट आया ही क्यों, मल्टीपल पॉइंट टैक्स कलेक्शन के साथ में इसकी हमारी बात करी गई। साथ में क्रेडिट को जोड़ा गया ताकि बीच में चेन न्यूट्रलाइज कर दी जाए, लास्ट पॉइंट वाला ही हमारा रेवेन्यू आना चाहिए। फिर हमने क्रेडिट को यूटिलाइज करना सीखा, उसके बाद ये जनरल नॉलेज की हमने बातें करी, फिर ओल्ड और न्यू की बातें करी, और अब लेते हैं ब्रेक, और ब्रेक के बाद चर्चा को पुनः चालू करेंगे। प्रेम से बोलेंगे राधे राधे। चलो रे।